इस्टूडेंट्स आज की क्लास पे हम लोग प्रश्णावली 5.92 के सवालों को सॉल्व करने वाले हैं तो चलिए हम लोग देखते हैं Q1 में क्या कहा जा रहा है? Q1 में कहा जा रहा है निमलिखित सार्णे मेरे तरस्थानों को बारिये जहां AP का पर्थमपद A, सरबांतर D, एनवापद AN है तो इस्टूडेंट चलिए हम लोग सबसे पहले एक छोटा सा कॉंसेट को समझ लेते हैं आप समझे, हमारे पास कोई भी समानतर सेड़ी है, ठीक है, हमारे पास कोई भी समानतर सेड़ी है, और जो समानतर सेड़ी है, इसके पद कुछ इस तरीके से, पहला पद A है, दूसरा पद हमारा A प्लस D है, तीसरा पद A प्लस 2D है, और जो चौथा पद हमारा है, वो कितना ह है आएसे हैसे हमें एएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए अब अगर हम लोग इस an की बात करें तो यहाँ पर जो मारी समानतर सेड़ी है इस सेड़ी का जो पर्थम पद होता है पर्थम पद को क्या कहते है एक कहते है अगर हम लोग इस N की बात करें तो N हमारा क्या है अब वही सेड़ी है तो सेड़ी में कुल कितने पद है पदों की संख्या को N कहते है लिखिए पदों की संख्या पदों की संख्या हमारी क्या कहलाती और अगर हम लोग इस D की बात करें तो D हमारा क्या होता है सर्बांतर होता है अब सर्बांतर निकालने का एक formula होता है formula देखी क्या होगा आपको कोई भी दो पद लेने क्रमसा दो पद लेने जैसे आपने पहले और दूसरे पद को लिया ठीक है तो दूसरे में से पहले को घटा देंगे तो आपको D मिल जाएग AN प्लस 1 माइनस AN ठीक है तो आप लोगों को याभी याद रखना है चलिए अब यहाँ पर हम लोग questions पर चलते हैं और प्रस्टनों को solve करते हैं तो student आप लोग questions को ध्यान से देखे इसमें क्या कहा जा रहा है हमें सर्णी का पर्थम पद दिया गया है सर्वांतर दिया गया है कितने पद हैं पदों की संक्या दी गई हमें AN निकालना ठीक है यानि कि हमें सर्णी का A9 पद निकालना है क्या होगा चलिए तो अभी भी हमने formula सीखा formula हमने क्या सीखा कि जो हमारा AN होता है वो equal होता है A plus N minus 1 of D के अब देखें सर्णी का पर्थम पद हमें A बराबर क्या दिया है 7 तो A के अस्थान पर आप सेखा रखिए N का मान देखे क्या दिया 8 तो N के अस्थान पर आप 8 रख दीजी into में D D का मान देखे क्या दिया 3 तो यहाँ पर उने 3 रख दिया और an हमें करकरना निकालना है तो लिए हर कर गएते हैं इसको 7 प्लस 8 में से एक घटाएंगे कितना हैगा 7 इन 2 में 3 7 प्लस 7 को उन्हें 3 से मल्टिप्लाई किया तो 7 तरिक हो गया 21 और 21 में 7 जोड़ेंगे हो जाएगा 28 तो यहां से जो हमारा an है वो हमारे पास क्या आगया 28 तो लिख दीजिए यहां पर an का मान 28 है चली इससे दूसरे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं दूसरे नंबर में क्या निकालना है देखिए दूसरे नंबर में d निकालना है और d निकालने के लिए क्या करेंगे अब तो यहाँ पर हमें steady बना करके तो दिया नहीं है तो हम लोग इसी formula का use करेंगे d निकालने के लिए a n is equal to क्या होगा a plus n minus 1 of d अब देखिए यहाँ पर हमें a n कमाण 0 दिया गया तो यहाँ पर आप 0 रखिए steady का पर्थम पत a कमाण minus 18 दिया गया है plus n n कमाण देखिए कितना दिया गया 10 तो यहाँ पर आप 10 रखिए minus 1 into में d और d अमें करना कहा है निकालना है इस minus 18 को इस तरह बेजिए हो जाएगा plus 18 और यहाँ पर देखिए 10 में से आपने एक घटा है तो हमारे पास 9 बचा into में d 9 एक के 9 9 दूनी 18 और d is equal to कितना आगे 2 हमें d निकालना था हमने d निकाल लिया है तो यहाँ पर भर दीजिए student हम लोग इस तीसरे नमबर को solve परते हैं तीसरे नमबर में देखिए मैं क्या निकालना है तीसरे नमबर में से निका पर ठंपत find out करना ठीक है तो चलिए formula apply करते है formula हम लोग जानते है a n is equal to होता a plus n minus 1 of d अब a n कमान देखिए यहाँ पर क्या दिया है minus 5 तो यहाँ पर आप minus 5 रखिए सेनी का परत्थम पत में निकालना है n कमान देखिए क्या दिया है 18 minus 1 into में d और d कमान क्या दिया है minus 3 solve करते हैं इसको यहाँ पर minus 5 a plus 18 में से आप एक घटा यहाँ तो 18 में से में घटा हैंगे तो हमारे पास क्याएगा 17 ठीक है और 17 को minus 3 से multiply करेंगा 17 यहाँ एक क्याओन minus 51 हो जाएगा देखे इस minus 1 को आप इधर भेजिए तो यहाँ आएगा हो जाएगा plus 1 क्याओन minus 5 is equal to a और आप देख सकते हैं एक का मान एक क्याओन में से 5 घटा यह क्या जाएगा 46 तो जो मारा सैड़ी है सैड़ी का पर्थम पत क्या है 46 है चलिए अब आप लोग इस चौथे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं चौथे नंबर का solution क्या होगा तो student क्या निकालना है इसमें n का मान निकालना है ठीक है formula apply करिए a n is equal to होता a plus n minus 1 of d अब a n का मान देखे कितना दिया a का मान देखे कितना दिया minus 18.9 लिकिए 2.5 और a n का मान दिया 3.6 चलिए हल कर लेते हैं इसको देखे यहां पर लिकिए 3.6 ठीक है इस minus 18.9 को आप इदर लेकर करके आइए थो जाएगा plus 18.9 is equal to n minus 1 और यहां पर क्या है into में 2.5 चलिए हल करते हैं देखे आप इसमें इसको add करिए तो 6 में 9 जोड़ा तो कितना गया 15 के 5 हासिल 1 ठीक है हमने 8 में 1 जोड़ा 9 हो गया और 9 में 3 जोड़ा 12 के 2 हासिल 1 और 1 में 1 जोड़ा कितना गया 2 ठीक है चलिए यहां पर लिकिए n minus 1 into में 2.5 यह 2.5 इधर आएगा तो divide के साथ हो जागा लिखिए 22.5 बटे में 2.5 is equal to n minus 1 हल करिए देखे इसको उपर नीचे हम 10 से multiply कर देने ठीक है उपर नीचे 10 से multiply कर सकते हैं तो आप कर दीजिए ऐसा हम 10 लोग हटाने के लिए कर रहे हैं हमने कर दिया यहाँ पर n minus 1 चले देखे क्या हो जाएगा 225 हो जाएगाई यहाँ पर 25 is equal to n minus 1 कार दीजिए देखे 25 चोके 100 25 पंचे 125 25 शक्का 1.5 25 जत्त 155 25 अठ्थे 200 और 25 नव हैं कितना होता है 225 तो यहाँ से n minus 1 is equal to कितना अगे 9 तो minus 1 को उधर बेज़ दीजिए n is equal to 9 plus 1 कितना आगे 10 आगे तो इस तरीके से आप देख सकते है हमें n का मान निकालना था और हमने n का मान निकाला तो हमारे पास कितना है 10 तो यहाँ पर आप भर दीजिए चलिए अब हम लोग इस 5वे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं 5वे नंबर का solution क्या होगा तो student चलिए देखते हैं 5वे नंबर में क्या निकालना है 5वे नंबर में a n निकालना है ठीक है और a n निकालने का हमारे पॉस्ट फॉर्मूला है फॉर्मूला क्या है a n is equal to होता है a plus of d a कमान कितना है 3.5 n कमान है 105 minus a into में d कमान देखी क्या है 0 है तो यहाँ पर 0 से गुड़ा करना है ठीक है चलिए आगे देखिए अब यहाँ पर क्या जागा 3.5 और 105 में से गटा होगे थो जागा 104 और आप 104 को 0 से multiply करोगे तो क्या आएगा 0 ही आएगा इस तरफ इतना पूरा 0 हो जाएगा और a n is equal to क्या हो जाएगा 3.5 तो यहाँ पर आप 3.5 भर दीजिए और इस तरीके इस्टूडेंट ए जो मारा question number 1 था हमने question number 1 के सवालों को solve कर लिया है चलिए अब हम लोग अगली number पर चलते हैं और उसको solve करते हैं तो students आप लोग दूसरी number को ध्यान से देखे इसमें क्या का जा रहा है नेमनिकित में सही उत्तर चुनिये और उसका आउचेत दी दी रहे तो यहां पर हमें AP दी गए ठीक है एक समंतर चलि दिया गया है तो चलि के जो पद है पहला पद 10 है दूसरा पद 7 है तीसरा पद 4 है हमें इसका तीसवा पद चाहिए कौन सब पद चाहिए तीसवा पद तो इस्टुडेंट हमने आपको फॉर्मूला सिखाया था फॉर्मूला हमने आपको क्या बता है कि जो हमारा फॉर्मूला है अनों पद निकालने का हमारा क्या होता है AN is equal to होता है A plus N minus 1 of D होता है ठीक है तो यहां पर आप लोग मार रखिए देखिए अब A मारी सिरंडी है तो सिरंडी का परतमपत क्या होता A होता तो यहां से जो मारा A है A कमान क्या हो गया 10 हो गया A कमान आप 10 रखे प्लस N अब देखिए N में 30 दिया 30 पाटचाई तो यहां पर इम आप सा पाटचा आप दूसरे पत को लेना दूसरे पत मैंसे पहले पत को घटा देना तो 7 मैंस आप 10 करिए तो 7 मैंसे इने 10 घटा है तो हमारे पास मैंस 3 आगया तो यहां पर आप मैंस 3 लिख दीजिए चलिए हल करते हैं यहां पर देखे 10 प्लस 30 में से आप एक घटा होगे तो 29 आएगा और 29 को माइनस 3 से मल्टिप्लाई करोगे तो 29 तिया होता है 87 हमारे पास माइनस 87 आगया ठीक है और यहां से देखिए माइनस 87 और प्लस 10 तो बताइए रिजल्ट हमारे पास क्या आएगा माइनस 77 ठीक है क्या जाएगा माइनस 77 तो जो हमारा ओप्सन आप लोगों को यहां पर देख पार है मारा ओप्सन नंबर जो C है और क्या है करेक्ट है माइनस 77 यहां पर तो हमारा option number C क्या है correct है चलिए अब मैं लोग इस दूसरे पर चलते हैं और इसको हल कर लेते हैं ध्यान दीजिए आप लोग यहाँ पर send दी गई है तो चलिए पर्थम पत क्या दी आ गया minus 3 सर्बानता निकाल लेते हैं अब बानता निकालने के लिए 10 माइनस 10 करें ठीक है minus 1.2 माइनस करेंगे minus 3 यहाँ पर लिखे minus 1.2 माइनस माइनस हो जाएगा plus 3 ठीक है अब भाई हर बराबर करोगे तभी घटा पाऊगे तो यहाँ पर हर बराबर करने के लिए इसके उपर निचे 2 से गुड़ा कर दिया तो minus 1.2 प्लस 3 दूरी क्या हो गया 6 और यहाँ पर बटे में 2 तेकि हर बराबर हो गया तो अंसों को आप घटा लीजिए या जोड लीजिए चिनने तो जोडना है बटे में 2 तो 6 में से एक घटा आगया 5 बटे में 2 तो A मारा क्या आगया? D आगया, हमारा सर्बांतर आगया हमें A11 माँ पाच चाहिए तो formula हमने क्या सिखाया आपको? मारा जो A N होता है इस इकोल 2 होता A plus N minus 1 of D हमें A11 माँ पाच चाहिए यानि कि A N कमान क्या है? 11 तो हमें A11 चाहिए A कमान माइनस 3 रखिए प्लस N N कमान 11 है माइनस 1 औप D और D कमान कितना है 5 बटे 2 बस आपको कुछ करना नहीं फॉर्मूले में बैलूज रखिए उसके बाद हल करते चले जाएए माइनस 3 प्लस 11 में से हमने 1 घटा है तो हमारे पास आगया 10 और यहाँ पर गोडे में है 5 बटे 2 काटिए 2 एक के 2 2 पंचे 10 ठीक है यहाँ पर आया माइनस 3 प्लस 5 को 5 से मल्टीप्लाई किया तो 5 पचे क्या हो जाएगा 25 और 25 में से आप 3 घटा ही है क्या आएगा 22 तो जो मारा 11 पाद है क्या आगया 22 तो कहीं पर भी आपको 22 दिख रहा हाँ तो यहाँ पर जो मारा option नमबर भी है क्या है correct है तो चलिए आप मैं लोग अगले प्रश्ण पर चलते हैं और इसको solve करते हैं तो student आप लोग question नमबर 3 को ध्यान से देखिए question नमबर 3 में हमें करना क्या है नमबने कि 17 चलिएं में रित अस्थान 9 के पदों को ग्याद कीजिए तो यहाँ पर जो आपको खाली अस्थान दिख रहा है हमें करना क्या है इस खाली अस्थान में पदों को भरना है तो student आप लोग एक बात और सेख लिजिए अभी हमने formula सिखा कि हमारा जो an होता है is equal to होता a plus n minus 1 of dk अब अगर हमारा जो स्रणी है स्रणी का जो यह नमबर पद है जैसे यहाँ पर देगे इसे तीसरा पद कहेंगे भई यह तीसरा पद है इस case में जो मारा formula होता है l is equal to होता है a plus formula वही होगा केवल an के अस्तान पर यल आ जाता है l is equal to होता a plus n minus 1 of dk इसको भी आप लोग ध्यान रखिए चलिए अब हम लोग इस question को solve करने वाले हैं तो चलिए हम लोग इसको solve करते हैं देखते हैं इसका solution क्या होगा first number को आप लोग ध्यान से देखिए हमें यहाँ पर पर्थम पत क्या दिया गया a 70 है तो 70 का पर्थम पत 2 दिया गया a का मान 2 है अब हमें यहां वाला पद निकालना है ठीक है यानि कि में कौन सा पद निकालना a2 दूसरा पद हमें निकालना है इसे आप a3 लिख दो या फिर an लिख दो तो एक दो तीन हमें गिनने में आ रहा तो हम इसे a3 लिख देने ठीक है तीसरा पद तीसरा पद हमें दिया 26 हम लोग formula जानते है formula क्या है formula हमारा an is equal to होता a plus n minus 1 of d अब देखिए मैं तीसरा पद पता है यहन कमान 3 रखिए a3 is equal to a plus 3 minus 1 of d इतना पता चला आपको अब a3 कमान यहाँ पर रखिए 26 देखिए हम सरवांतर निकालने की कोशिज कर रहे हैं सरवांतर मिल गए तो हम जितना मर्जी उतना पद निकाल सकते है 2 is equal to 2d 26 में से हमने 2 घटा आया तो हमारे पास कितना आ गया 24 is equal to 2d 21 के 2 दो बार में 24 और d कमान आ गया 12 तो इस्टूडेंट हमारे पास जो सरवांतर है वो 12 आ गया और आपको पता है क्या पता रता है अगर हमारे पास पहला पद है इसमें हम d जोडेंगे तो हमें दूसरा पद मिल जाता है ठीक है तो हमें दूसरा पद चाहिए a2 या फिर आप लोग आप formula भी apply कर सकते हो देखिए चलिए हम formula से आपको बता दे रहे है या फिर आप d directly add कर देंगे तब भी मिल जागा formula से सीखे ये देखिए a2 is equal to क्या होगा a plus तो n कमान यहाँ पर 2 और यहाँ पर 2 minus 1 और d कमान क्या है 12 है रख दीजिए a कमान कितना है देखिए 2 है तो यहाँ पर हमने 2 रखा 2 में से एक घटा है तो मारे पास क्या आगया एक यहाँ पर है 12 चलिए 2 प्लस और 12 के क्या होजागा 12 12 में 2 जोड दीए 12 कितना होजागा 14 देखिए हमने a2 निकालना था a2 मारे पास क्या आगया 14 तो यहाँ पर आप लोग क्या भर होगे 14 नहीं तो इस सरबांत्तोर को उठाते 12 में 2 आइड करके आप डरेक्ली 14 कर सकते थे चलिए अब लोग इस second number को solve करते हैं और देखते हैं second number का solution क्या होगा तो student आप लोग ध्यान से देखिए अब लोग इसको solve करने वाले second number को अब इसमें ध्यान से देखिए हमें सेड़ी का पर्थम पद निकालना है दूसरा पद दिया गया है और यहां पर box हमें सेड़ी का तीसरा पद दिया गया है यह आप कह सकते हो यह हमारे चौथा पद है यह जो हमारे चौथा पद है अन्तिन पद के बराबर हो जारा ठीक है चलिए solve करते हैं और देखते हैं इसका solution क्या होगा तो हमें पर्थम पद निकालना है और हमारा जो A2 है A2 is equal to 13 दिया गया है हमारा सेड़ी का तीसरा पद है इसको निकालना है और यह जो चौथा पद है A4 हमारा हो जारा किसके अन्तिन पद के ठीक है और अन्तिन पद कितना है तीन है चलिए वहनों इसको solve कर लेते हैं और यहां से लोग सर्वांतर निकालते हैं चलिए देखते हैं सर्वांतर क्या हो जाएगा तो हमारी परस फर्मूला होता है A N is equal to A plus N minus 1 of D ठीक है अब यहां पर देखे A N का मान कितना है 4 है तो यहां पर हमने लिखा A4 A plus N N का मान देखी कितना है वही चार रखें तो यहां पर भी चार रखेंगे 4 minus 1 इंटू में D अब आपको D का मान पता है नहीं पता है तो यहां पर आप ऐसे D रख दीजिए तो A4 का मान कितना है 3 है तो यहां पर हमने 3 रखा is equal to A plus चार में से हमने गटा है तो हमारे पास कितना आ गया 3 तो यहां पर हमारे पास आ गया 3D और इस्टुडेंट इसको मान लेते हैं समिकर नंबर 1 ठीक है चलिए अब आप ध्यान से देखें अब हमें A2 भी दिया गया है तो A2 किसके बराबर हो जागा देखें यहां पर यहन के अस्थान पर हम 2 रख रहे है A plus यहन के अस्थान पर 2 रखी माइनस 1 ओप D और A2 का मान देखें कितना है 13 है तो यहां पर हमने 13 रखा A plus दो में से गटा ही है कितना है गा 1 और यहां पर मरे पास बचच़ड़ी इसको हमने समीकरण नमबर 2 माल लिया स्टुडेंट समीकरण 1 और हम 2 को क्या करेंगे हल कर लेंगे बिलोग पर विजिस हल कर लिजी किसी एक variable को समाप्त करेंगे तो यहां पर यह समाप्त होता दिख रहा है अगर हम एक मेंसे 2 को घटा दे लिखिए समीकरण 1 मेंसे समीकरण 2 को घटाने पर तो इस्टुडेंट आप घटाईए देखिए हमारे पास का है A plus 3D is equal to 3 है और यहां पर देखिए A plus D is equal to 13 तो जब घटाते हैं तो चिन बदल जाता है तो चिन आप बदल दीजिए प्लस A minus A 0 हो गया 3D मेंसे हमने D घटाया तो हमारे पास कितना D बचा 2D और यहां से दिखिए minus 13 plus 3 कितना आएगा minus 10 ठीक है? काटिए 2 1 के 2 2 5 10 D is equal to आगया कितना? minus 5 तो हमारा जो इस सर्वांतर है D is equal to minus 5 मिल गया है इस D का आमान हम लोग समिकर्ण 2 में रख दें या पिर 1 में रख देंगे तो हमें 1 का आमान मिल जाएगा तो रख दीजिए लिकिए D बराबर minus 5 समिकर्ण 2 में रखने पर हमें आसानी से मिल जाएगा 2 में रख दें D बराबर minus 5 समिकर्ण 2 में रखने पर तो D का मान minus 5 आप इसमें रखिए 13 is equal to A plus D D का मान देखे कितना है? minus 5 तो यहाँ पर हमने minus 5 रख रखा और इस minus 5 को आप इधर भेजिए 13 minus 5 इधर आगा तो जागा plus 5 A 1,13,5 कितना हो गया? 18 देखिए हमें A का मान निकालना था सरड़ी का पर्थम पर तो सरड़ी का पर पर हमारे पास क्या आगा है? 18 तो यहाँ पर आप 18 लिग दीजिए अब आपको पता है क्या पता है? अगर हम इसमें सर्वांतर जोड दें तो हमें A वाला पत मिल जाएगा तो हमारे पास A2 कितना है? 13 है ठीक है? और हमें A3 चाहिए A3 में जब A2 परही A3 लेने के लिए क्या करेंगे? A2 में D जोडेंगे A2 में D जोडेंगे D का मान कितना है? माइनस 5 ठीक है? और A2 का मान है 13 तो यहाँ पर आप 13 लिखिए पलस मानस मानस हो जाएगा और 13 मेंसे हम 5 घटाएंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा? 8 इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारे पास क्या आ गया? यहाँ पर आ गया है 8 तो और इस तरीके से यह जो मरा question number 2 था हमने इसको solve कर लिया है तीसरे का जो दूसरा था हमने solve कर लिया है चलिए अब लोग इस third number पर चलते हैं और इसको solve करते हैं ठीक है? तो चलिए student आप लोग ध्यान से देखिए अब इसमें में करना क्या है? चलिए यहाँ पर हमें आंतिम पत दिया गया यहाँ पिर आप count भी कर सकते हैं एक, दो, तीन, चार हमें चौथा पत दिया गया है तो लिख लीजिए हमारा जो A4 है वो कितना है? 9 सही एक बटे दो दो नमा ठारह एक उननीस बटे दो इसको लिख सकते हैं तो हमने उननीस बटे दो लिख दिया ठीक है? चलिए, सड़ी का पर्थम पत दिया गया A, एक अमान कितना है? 5 तो चलिए लोग फॉर्मूला जानते हैं, मारा फॉर्मूला A N is equal to होता है A plus N minus 1 of D, यही होता है, अपलाई करिए E N बराबर हम 4 रखते हैं, ठीक है? लेकि N बराबर 4 रखने पर क्यों रख रहे है N बराबर 4? इस सवाल आपके माइंड में उठे गया तो यहाँ पर देखी मैं 4 पत दिया गया है, इसलिए मैं N बराबर 4 रख रहे हैं, तो यहाँ पर मैं A4 मिलेगा A4 is equal to A plus, यहाँ का मान 4 तो यहाँ पर भी 4 रखे, minus 1 of D A4 का मान कितना दिया? 19 बटे 2, ठीक है? 2 नवाट ठार है, 19 बटे 2 और A का मान देखी क्या है? 5 है 4 में से 1 गटा है, तो 3, यहाँ पर D इस plus 5 को आप इस तरह भेचे 19 बटे 2, minus 5, is equal to 3 times of D 2 पंचे 10 बटे में 2, is equal to 3 D 19 में से मने 2 घटा दिया, था हमारे पास 9 बटे 2 देखे, यहाँ पर 3 का है? multiply के साथ है, यहाँ पर आएगा divide के साथ is equal to D, 3 एक के 3, 3 तरिक 9 और D is equal to, मारे पास क्या आगा? 3 upon 2 तो यहाँ पर यह जो हमारी स्रेडी है यहाँ देखे, यह जो स्रेडी बन रही है इसका सर्वांतर हमारे पास कितना आगया है? 3 upon 2 आगया है, तो जब मैं सर्वांतर मिल गया है तो स्रेडी के बाकी पदों को लोग निकाल सकते हैं देखे, कैसे निकालेंगे? तो सर्वांतर जोड देजिए तो यहाँ पर एक कमान कितना है? 5, तो 5 प्लस 3 upon में 2 तो देखे, यह क्या आएगा? 2, 5, 10, 3, 13 बटे में 2 और देखे, इसको कार दीजिए 2, 12, 13 बटे 2 तो हमारे पास क्या आगया? 6 सही 1 बटे 2 अब देखे, तीसरा पद चाहिए तो दूसरे पद में D जोड़िए अब में तीसरा पद चाहिए ना तो दूसरे पद में D जोड़ दीजिए दूसरा पद क्या आए? 6 सही 1 बटे 2 यानि कि 13 बटे 2 ठीक है? प्लस में D और D का मान है 3 बटे 2 13,3,16 बटे 2 काट ये 2,1 के 2 2,8,16 तो जो मारा तीसरा पद है तीसरे पद का मान कितना आ गया? 8 आ गया है और इस तरीके से जो मारा question था हमने इसको solve कर लिया चलिए अब में लोग इस चौथे नमबर पर चलते हैं और इसको solve करते हैं तो इस्टूडेंट आप लोग चौथे नमबर को ध्यान से देखी अब इस तरीका पर्थम पद दिया गया है लिकिए solution चौथे नमबर का तरीका पर्थम पद दिया गया है पर्थम पद को denote करते हैं A से A is equal to minus 4 और सरीका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पच्वा में छठवा पद दिया गया है यानि कि A6 समय दिया गया है A6 का मान कितना दिया है 6 चलिए हम लोग formula जानते है A is equal to A plus N minus 1 of D A N का मान आप 6 रख दीजिए देखे हमको क्या मिलता है यहाँ पर मिलेगा A6 is equal to A plus N का मान 6 रख रहे है 6 minus 1 of D A6 का मान 6 है तो यहाँ पर हमने 6 रखा A plus 6 minus 1 5 D अब यहाँ पर आप लोग ध्यान से दिखे A का मान में कितना दिया minus 4 तो A के अस्थान पर आप minus 4 रखे minus 4 plus 5 D इस minus 4 को आप इधर भेजिए तो 6 minus 4 इधर आएगा थोज़ेगा plus 4 is equal to 5 D 6 में 4 जोड़ा तो 6 4 10 is equal to 5 D 5 के 5 5 2 नि 10 और इस तरीके से जो D है D का मान कितना गया 2 आगया अब देखे D का मान 2 आगया तो हमें A2 चाहिए चलिए A2 निकालते हैं A2 को निकालेंगे लिए क्या करेंगे जो सेरी का पर्थम पद है पर्थम पद में D जोड़िए इसमें D जोड़ेंगे तो A मिलेगा देखी इसमें D जोड़ेंगे तो A मिलेगा और यहाँ पर जोगाएगा उसमें D जोड़ेंगे तो A मिलेगा यहां पर जो आएगा इसमें D जोड़ेंगे तो यह मिलेगा और इसमें D जोड़ेंगे तो यह मिलेगा इस तरीके से मिलता है तो A2 निकालना है तो पर्थम पत क्या है माइनस चार माइनस 4 में मैं क्या जोड़ना है प्लस 2 सर्मानता जोड़ना है तो जोड़ दीजिए तो क्या आया है यहां पर माइनस 2 A2 का मान आ गया है माइनस 2 चलिए तो यहां पर भरिए माइनस 2 अब मैं देखे A3 चाहिए A3 लेने के लिए क्या करेंगे मैंनेट फूस टू हो जाएगा जीरो और इस तरीके से जो मारी स्रेणी है श्रेणी का तीस्रा पत क्या गया जिए यहां पर बहर दिजिए चले मैं ए-4 चाहिए A3 में D जोड़ेंगे तब A4 मिलेगा A3 का मान है 0 और 0 में दो जोड़त हमारे पास आ गया 2 तो यहां पर आप 2 भरिये चलिए अब A4 में D जोड़ेंगे तो में क्या मिलेगा A5 A4 का मान है 2 D का भी मान है 2 तो 2 प्लस 2 हो गया 4 A5 मारे पास कितना आ गया 4 और इस तरीके से यहां पर जो हमारे missing term थे इनको find out कर लिया है चलिए अब आप लोग इसके अगले नंबर पर चलते हैं और इसको हल करते हैं तो student आप लोग अगले नंबर को ध्यान से देखिए अब यहां पर देखिए हमें सेणी का पर्थम पद नहीं दिया है हमें दूसरा पद दिया गया है लिकिए solution पाँचमे नंबर का हमें दूसरा पद यानि की A2 दिया है कितना है? 38 एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और हमें सेणी का छठवा पद दिया है माइनस बाइस है चलिए हम लोग formula जानते है formula क्या होता है हमारा एन मापन निकालने का formula होता है an is equal to a plus n minus 1 of d अब हम लोग एन बरबर 2 रखते हैं क्योंकि मैं a2 पता है समिकन बनाएंगे और हल करेंगे n कमांड 2 रखेंगे यहां पर हो गया a2 is equal to a plus n कमांड 2 रखना है minus 1 of d अब a2 कमांड कितना है 38 है a plus 2 में से घटा 1 यानि के मारे पास d आगे ठीक है और a plus d is equal to 38 इसको मानेंगे समिकन नूमबर 1 चलिए n बराबर 6 रख लेते हैं क्योंकि मैं a6 दिया है तो हो जाएगा a6 यहां पर रख रहे है a plus n कमांड 6 minus 1 of d a6 कितना दिया minus 22 a plus 6 minus 1 5 यहां पर d और इसको a plus 5 d is equal to minus 22 लिखे और इसको मान लिजिए समिकन नूमबर दो समिकन एक और दो को student हम लोग हल करेंगे लिखे अब हल करने का मतलब है भाई बी लोगपर विजिश duplicate solve करेंगे तो किसी एक chair को समाप्त करेंगे तो यहां पर A को समाप्त करना असान देखा त्याएधे हम लोग A को समाप्त करेंगे समिकन एक में से दो को घटाने पर घटाईए दो को घटाने घटाने पर क्या होता है चिन बदलता है तो प्लस वाला माइनस माइनस वाला हो जागा प्लस प्लस से माइनस से 0 हो जागा माइनस 5D प्लस D हो जागा minus 4D is equal to 38 में 22 जोड़ना है तो 38,2,40 और 40,20 हो जागा 60 देखिए 4,1,4 15 में 60 और यहां से minus D is equal to 15 D is equal to क्या हो गया minus 15 जो सर्भानतर है D उसका मान आगया minus 15 चलिए अब आपनों इस D का मान इस समिकर्ण एक में रखे लिखे D बराबर minus 15 समिकर्ण एक में रखने पर रखे D का मान क्या रखना है minus 15 तो यहां पर plus है यहां पर minus 15 is equal to 38 is equal to क्या हो जागा 38 इस minus 15 को इदर भी जाएगा हो जागा प्लस 15 आठ पांच 13 के तीन हासिल एक एक में एक जोड़ा दो तीन पांच तो जो सेड़ी है सेड़ी का पर्थम पद हमारे पास क्या आगए 53 ठीक है यहां पर आप भर दीजिए 53 चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं अब हमारे पास पर्थम पद है दूतिय पद है अब इस तिरतिय पद को निकालने के लिए क्लिए क्या करेंगे इसमें सरबांतर को जोड़ देंगे तो 38 में आप इस डी के मान को जोड़ देजिए देखें डी कितना है माइनस 15 तो मैं A3 चाहिए ठीक है तो A2 में क्या जोड़ेंगे D A2 का मान है 38 और D का मान है माइनस 15 तो प्लस माइनस हो जागा माइनस आठ में से 5 गटा है 3 और 3 में से 1 गटा है 2 यहाँ पर आगा 23 चलिए अब हमें A वाला पच्चा ही A4 निकालने के लिए A3 में D को जोड़ेंगे A3 का मान आया 23 और D का मान है माइनस 15 23 माइनस 15 और देखे 3 में से 5 तो ने गटा है 13 में से 5 गटा है हमने 8 आठ आगया और 1 में से गटा होगे जिरूत यहापर हमारे पास क्या है 8 आगे देखिए हमें 5 बाप चाहिए हमें क्या चाहिए A5 A5 देखिए क्या आएगा A4 प्लस D तो D का मान है माइनस 15 8 माइनस 15 और हमारे पास क्या आजाएगा माइनस 7 ठीक है तो यहाँ पर क्या आपर आजाएगा माइनस 7 तो इस टूडेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं यह जो मारा question number 3 था थर्ड के हमने 5 सवालों को solve कर लिया है चलिए अब हमें लोग अगले question पर चलते हैं और देखते हैं मारा अगला question क्या है तो इस टूडेंट आप लोग अगले परश्ण को ध्यान से देखिए question number 4 तो वो 4 में देखें में क्या कहा जा रहा है हमें एक सेनी दी गई है एपी का कौन सा पद 78 है कौन सा पद 78 है बात समझ गया आप लोग कौन सा पद 78 है यानी के हमें n का मान निकालना है ठीक है चलिए हम लोग इसको हल करते है अब देखिए इस सेनी को ध्यान से देखिए तो आप पाएंगे कि जो मारा सेनी का परथम पद है a का मान 3 दिया है d निकालने के लिए क्या करेंगे 10 मानस 10 तो बार-बार नहीं लिकेंगे 8 मानस 3 हमारी पास 5 आगया या फिर 13 में से 8 गटाओगे तब भी 5 ही आएगा तो a मरा सरबांतर d का मान आ गया चलिए अब आप लोग यहां पर ध्यान से समझना है क्या समझना है का कौन सा पद 78 है तो भाई हम मान लहें ऐमारा stoked 78 है थाक है? 아닌 vaccine 88 तो 99 पद को किस से रिपर्जेंट करते है? a अं से तो it Game感 अचा मान गया हो जागा 78 भाई कौन सा पद 78 है? तो मान रहें इन वा पद 78 है तो ise grateful compassionate करते हैं a जिपन का मान पता नहीं है इसको निकालना है एन कमान क्या है 78 है सदी का पर्थम पग 3 है एन कमान निकालना है दी कमान 5 है तो solve करिए इस 3 को इधर वेजिए 78 प्लस 3 इधर आगए तो जगा माइनस 3 यहाँ पर एन माइनस 1 इंटू में 5 78 में से आप 3 गटाओगे तो जगा 75 यहाँ पर 5 मल्टिप्लाई के साथ है तो यहाँ पर आएगा डिवाइड के साथ एन माइनस 1 ठीक है 5 इकाड़िए तो 5 के 5 दो साथ 5 पचेपचिस आगए 15 तो एन माइनस 1 इस एक्वल टू आगया है 15 और एन इस इक्वल टू देखी क्या हो जाएगा इस माइनस 1 को उधर बेजिए तो 15 है प्लस 1 बराबर 16 तो इस टूदेंट जो स्रणी है स्रणी का जो सोलमा पद है वो क्या है 78 लिखिए अता हाँ दी गई स्रणी का सोलमा पद 78 है ठीक है चलिए हमें लोग 5 नमबर पर चलते हैं और उसको सॉल्व करते हैं तो इस्टूडेंट आप लोग 5 नमबर को ध्यान से देखिए हमें इसमें क्या करना है नेमलेकि समानतर सेड़ियों में से प्रतेक सेड़ियों में कितने पद है हमें पदों की संख्या निकालनी है चलिए फर्स्ट नमबर अब इसको देखिए तो देखते ही आपको क्या पदा चल रहा है जो हमारा सेड़ी है पर्थम पद क्या है साथ है D कमान निकालिए 13-7 कर दीजिए तो 13 में से 7 गटाओगे 6 आजागा D कमान के आगे 6 अब देखिए हमने कहा कि अगर सेड़ी का यह नमबा पद हमारा अंतिम पद हो जा रहा है तो यह यह नमबा पद है अब पता नहीं कौन सा पद है हमें तो पता नहीं नहीं कौन से नमबर का पद है तो जो मारा An है यानि कि यह नमा पद बराबर, अंतिम पद के बराबर हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर L कमान क्या है, 205, हम पॉर्मूला जानते हैं, L is equal to होता, A plus N minus 1 of D, और L कमान कितना है, 205, अब आपको होगे L क्या है, तो L हमारा अंतिम पद होता और कुछ नहीं, ठीक है, लैसे अग तो A कमान देखे क्या है, 7 है, plus N, अब मैं N कमान तो निकालना है, D कमान 6 है, इस साथ को इधर बेजिए, 205 minus 7 is equal to N minus 1 of 6, तो 15 में से 7 गटाई क्या हैगा, 8, यहाँ पर बच्चा क्या, 9, और यहाँ पर 1, N minus 1 of 6, इस 6 को इधर बेजिए, काट यह, 6, 3, 18, 11, 6, 3, 18, N minus 1 is equal to 33 अगय, इस minus 1 को इधर बेजिए, चलिए लिख लेते हैं इस तरीके से, और minus 1 को इधर बेजिए, तो N is equal to 33 plus 1, ठीक है, N बराबर क्या गया है, 34, अब इस्टुडेंट जो हमारी सेड़ी है, यह जो सेड़ी है, इसमें कुल कितने पद है, 34 पद है, ठीक है, हमें पदों का संखा बतानी थी, हमने बता दिया, लिखे आता है, दी गई सेड़ी में, 34 पद है, चलिए, अब आम लोग इस दूसरी नंबर पर चलते हैं, और इसको सॉल्व करते हैं, तो दूसरी नंबर को ध्यान से देखें, अब तो आप लोग खुद कर सकते हैं, देखें, परतम पद क्या है, अठारा है, तो सरबानता निकालते हैं, देखें, दिस माइनस दिस, दो पंदर में 30 से एक 31 बटे दो, 31 बटे 2 में से आपको 15 घटाना है, 18 घटाना है, घटाते हैं, तो 18 में 2, 18 दो नहीं कितना होता, तो 36, ठीक है, तो यहाँ पर लिके 36 बटे में 2, 31 में से 36 घटा होगे, तो जागा माइनस 5 बटे में 2, तो D का माइन कितना है, माइनस 5 बटे 2, सिडिका अंतिम पर क्या दिया है, माइनस 47, फॉर्मूला जानते हैं, L is equal to क्या होता, A plus N minus 1 of D, L का माइन कितना, माइनस 47, A का माइन 18 है, D का माइन माइनस 5 बटे 2, हल करिए, इस प्लस 18 को इदर बेज़िए, माइनस 47, प्लस 18 इदर आगा, तो माइनस 18, और यहाँ पर YN minus 1, और माइनस 5 बटे 2, मल्टिप्लाई के साथ है, 7, 8, 15 के 5 हांसिल एक, एक में एक जोड़ा 2, 4, 6, माइनस 65 आ गया, अब इस माइनस 5 बटे 2 को इदर बेज़ दे रहें, ठीक है, देखिए, माइनस 5 बटे 2, एक एक उल टो N minus 1, देखिए, माइनस माइनस से हो जाएगा, कैंसल, एक दो चला जाएगा, उपर 65 गुड़े 2 बटे में 5, एक उल टो N minus 1, 5 से काटिए, 5 एक 5, एक उल टो N minus 1, इस minus 1 को इदर बेज़िए, तो N is equal to 26 प्लस 1 हो जाएगा, और आगे ध्यान से देखिए, N का मान हमारे पास क्या जाएगा, 27, तो यह जो सेनी में दी गई है, सेनी को आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें कितने पद हैं, 27 पद, लिख दीजिए आता है, दी गई सेनी में, 27 पद है, तो इस्टूडेंट आप लोग question number 600 पढ़े देखिए, इसमें क्या काजरा है, हमें AP दी गए है, ठीक है, 11, 85, 2, इसके पद है, का एक पद माइनस 150 है, क्यों, ठीक है, क्या जो सेनी दी गई है, इसका एक पद माइनस 150 है में बताना है, चलिए हम लोग इसको solve करता है, और देखते हैं, इसका solution क्या होगा, student, हमें सेनी का पर्थम पद दिया गया, पर्थम पद क्या है, 11 है, सरबांतर निका ली सकते हैं, 8 माइनस 11 करिए, तो 8 माइनस 11 करने पर कितना है, देखिए, माइनस 3 हमारा सरबांतर आ गया, अब हमसे पूझा जा रहा है, कि इसका क्या एक पद माइनस 150 है, तो अभी हम लेकर के चल रहे हैं, कि इसका जो इसका एनमा पद, यानि कि जो हमारा एन है, वो कितना माइनस 150 है, अब ए पद सरबी का पद है, या नहीं है, ए एन के माणपर डिपेंड करेगा, अभी फिलाल हम ऐसा लेकर के चल ले, जो मारा सरबी का एनमा पद है, वो ए एन है, वो माइनस 150 है, तो और हम फॉर्मूला जानते है, एन इस एकुल टू होता है, एन माइनस 1, अब डिपेंड यह मारा फॉर्मूला होता है, एन कमान कितना रखना है, माइनस 150, सेनी का पर्थम बद, 11 है, एन माइनस 1, अब डिपेंड कितना है, माइनस 3, सॉल्प करते हैं, इस 11 को इधर बेजिए, और इस माइनस 3 को इधर लेकर क्या हैंगे, तो मल्टिप्लाई के साथ, उधर इधर आएगा, डिबाइड के साथ हो जाएगा, देखिए, माइनस माइनस 1, वो गया कैंसिल, 3 से 161 का का पर्थम को इतना हिकटेगा, ठीक है, तो लिखे 161 बटे में 3, अब इसको 3 से काटी रेखी क्या कट रहा है, तो 3, 15, 11, 14, तो 3, 14, 12, 12, 14 नहीं कट रहा, तो 3 से 164 तो नहीं कट रहा, तो यहाँ पर आपको मिल क्या रहा, जो एन का मान है आपको मिल रहा है, एक भिन संख्या मिल रही है, ठीक है, लिखिए, यह एन का मान, भाई, कोई भिस्त्याड़ी है, उसमें जो भी पदों की संख्या होगी, वो हमेशा क्या होगी, एक धनात्मक पूरांग होगी, वो ना तो भिन होगी, और ना रिडात्मक होगा, और ना ही कोई दसमलों में आएगा, लिखिए, एन का मान, एक भिन है, यहाँ पर देखिए, भिन आ रहा है, आता है, इससे, यह असपस्ट होता है कि, यह असपस्ट होता है कि, माइनस एक सो पचास, स्रेणडी का, दी गई स्रेणी का पद नहीं है, दी स्रेणी का पद नहीं है, पता चल गए आपको, चलिए, अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं, और देखते हैं, उसका स्रेशन क्या होगा, तो इस्टूडेंट, आप लोग क्वेस्चन नंबर 7 को ध्यान से देखिए, इसमें करना क्या है, उस AP का 31 पद ज्याद कीजिए, तो मैं क्या निकालना है, 31 पद निकालना है, तो जिसे निकालना है, उसे ऐसे करके लिख दीजिए, चलिए, जिसका 11 पद 38 है, 11 वापद यानि कि A11 हमारा कितना है 38 है और 16 वापद 73 है 16 वापद को कैसे रिपर्जेंट करेंगे A16 और A16 कितना है 73 अब हम लोग formula जानते हैं formula क्या होता है AN is equal to A plus N minus 1 of D अब चलिए AN बराबर हम लोग 11 रख लेते हैं क्योंकि मैं 11 वापद दिया गया लिखे N बराबर 11 रखने पर तो यहां पर हो जागा A11 is equal to A plus N का माने 11 रखा minus 1 of D A11 कितना दिया 38 is equal to A plus 11 में से एक घटा है तो 10 D इसको लिखेंगे A plus 10 D is equal to 38 और इसको मालने के समीकर नमबर 1 बात समाज में आई चलिए अब हम लोग N बराबर 16 रखेंगे जोकि 16 पर दिया गया है तो भई यहां पर N का है साब पर 16 रखित हो जागा A16 is equal to A plus N के मान 16 रखना है minus 1 of D A16 कितना दिया 73 A plus 16 में से एक घटा है तो 15 D अब दिखेंगे A plus 15 D is equal to 73 और इसको हम मान लेंगे समिकर नमबर 2 अभी टीसरे नमबर में हमने इस तरीके की questions किये थे तीसरे यज दूसरा नमबर था तीसरा नमबर था अमने इस तरीके questions किये थे वहाँ पर तो चलिए अब करेंगे क्या समिकर एक में से दो को घटा दीजिए और यहां से लोग D कमान निकाल लेंगे लिएक समिकर्ण एक में से दो को घटाने पर घटाईए एक नमबर क्या है A प्लस 10D is equal to 38 दूसरे समिकर्ण को लिखे हैं आप और देखी क्या है A प्लस 15D is equal to 73 अब क्या करना घटाना तो घटाने पर क्या होता है चिन बजल जाता है तो चिन बजल यह माइनस हो गया प्लस A माइनस ए कैंसल हो गया माइनस 15D प्लस 10D थमारे पास आजाएगा माइनस 5D A is equal to देखे माइनस 73 प्लस 38 तो क्या हो जागा 13 मेंसे 8 घटाने तो 5 आएगा यहाँ पर 6 मेंसे 3 घटाने तो 3 आगया माइनस माइनस से कैंसल 5D is equal to हो गया 35 5 के 5 5 सत्य 35 और D कमान इस्टूडेंट क्या गया साथ आगया अब A जो D कमान है देखे मैं निकालना क्या है हमें एक तीसवा पद निकालना है हमारे पास सर्वांतर आ चुका है और हमें स्ट्रेणी का पर्थम पद निकालना स्ट्रेणी का पर्थम पद निकालने के जो D है D कमान आप समिकर्ण एक में रखिए और A कमान निकाले जे लिखिए D बराबर साथ समीकरण एक में रखने पर तो d बराबर 7 समीकरण एक में रखते हैं लोग देखिए समीकरण एक में रखने पर तो रख दीजिए a प्लस 10 d कमान 7 रखना है तो हमने 7 रखा is equal to 38 देखिए a प्लस 10 गुड़े 7 70 हो जाएगा is equal to 38 और यहांचे देखिए 38 यह 70 इदर आगया तो हो जाएगा माइनस 70 माइनस 70 प्लस 38 तो कितना हो जाएगा 10 में से मने 8 गटाया 2 और यहांपर बचा 6 में से मने 3 गटाया तो हमारे पास कितना आगया 3 माइनस 32 तो जो हमारा सेड़ी है सेड़ी का पर्थम पत क्या आगया माइनस 32 आगया अब हमें 31 पत चाहिए और student हम लोग formula जानते हैं चलिए हम लोग formula प्लाई करते हैं हम लोग formula जानते हैं जो मारा an होता है an निकालने का formula होता है an is equal to होता है a plus n minus 1 of d हमें 31 पत चाहिए तो n कामान क्या रखेंगे 31 रखने पर तो रखी n कामान 31 a 31 सेड़ी का पर्थम पत हम यह इमने solve किया तो पर्थम पत हमारे पास क्या है minus 32 तो यहाँ पर आप minus 32 रख दीजिए तो यहाँ पर आप minus 32 रखिए minus 32 प्लस n minus 1 तो n कामान कितना है 31 है देखिए minus 1 of d और d कामान देखिए मारे पास क्या है 7 है तो यहाँ पर हम 7 रख देंगे और इसको solve करेंगे minus 32 प्लस 31 में से एक गटाएंगे तो हमारे पास 30 हो जाएगा और 30 को multiply करना है 7 से यहाँ पर लिकें minus 32 प्लस 30 सते 21 210 आगया 210 में से 32 गटा आगया तो 0 में से इमने 2 गटाएं नहीं गटेगा तो 10 में से इमने 2 गटाएं हमारे पास 8 आगया तो यहाँ पर क्या बचा देखिए यहाँ से उदार ले करके गया थे यहाँ गया थे 10 अब यहाँ पर बचा है 0 तो यहां से एक उधार इधर आगा तो यहां पर हो जागा दस और दस में से मने तीन गटा है साथ और यहां पर क्या बचा हुआ है तो हमारे पास ए थर्टीवन कितना आ गया 178 लिगे आता हा एक तीसमा पद 178 है और स्टुडेंट इस ताहिके से यह जो मारा क्वेस्चन नमबर 7 हमने इसको सॉल्व कर लिया है चलिए अब हम लोग अगले प्रश्ण पर चलते हैं चलिए student हम लोग question number 8 को solve करते हैं तेहीend question number 8 में क्या कहा जा रहा है student आप लोग question को पढ़िए एक एपी में 50 पद है जिसका 3 पद 12 है और अन्तिम पद 106 है इसका 29 पद ग्यान थी जिसे हमें क्या निकालना है हमें 29 पद निकालना है तो चलिए student हम लोग solve करते हैं और देखते हैं solution क्या होगा देखे एपी में कितने पद हैं 50 पद है तो जो हमारा पदों की संख्या है लिखिए पदों की संख्या पदों की संख्या और student जो पदों की संख्या होती है पदों की संख्या को हम लोग n से दर्शाते हैं और n is equal to हमारे कितना है 50 है जिसका तीसरा पत बारा है तो तीसरे पद को मुलों लोग किस से दिखाएंगे? A3 से तो A3 मारा कितना 12 है अंतिम पद को हम लोग L से दिखाते हैं और L कामान कितना एकसो अच्छे है इसका 99 पद ग्याद किजिए तो हमें क्या निकालना है? 29 पद निकालना है तो जो निकालना है उसको आप इस तरीके से राइट कर लिजिए चलिए, हम लोग एक formula जानते हैं मारा formula क्या होता है an is equal to होता है a plus n minus 1 of d a मारा formula होता है चलिए, इसमें हम लोग n बराबर 3 रखते हैं लिखे n बराबर 3 रखने पर क्यों 3 रख रहे हैं क्योंकि यह जो ap है हमें इसका तीसरा पद पता है ठीक है, इसलिए हम लोग a3 निकालते है a3 is equal to देखे क्या होता है, a plus n कमान क्या रखा है हमने 3 minus 1 of d तो d कमान पता है नहीं हमें निकालना पड़ेगा चलिए, a3 कमान कितना है 12 है, यहाँ पर हमने 12 रखा और यहाँ पर a कमान नहीं पता है तो यहाँ पर a लिखे plus 3 में से हमने 1 घटा है हमारे पास क्या गया 2 d और इसको लोग इस तरीके से लिख सकते है a plus 2 d is equal to 12 और student इसको हमने क्या माल लिया यह हमारे समिकार नंबर 1 हो गया चलिए, अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे है हमें स्रेणी का अंतिम पत दिया है तो जब स्रेणी का हमें अंतिम पत दिया होता है तो हम लोग फॉर्मुला इस तरीके से यूज करते है l is equal to होता है a plus n minus 1 of t ठीक है और यह जो पद है, पदों की संख्या को गिनोगे तो आपके पास 50 यह हमें दिया गया है तो यहाँ पर आप l का मान कितना रखेंगे 106, a का मान कितना रखना है नहीं पता है n का मान आपको पता है, कितना रखना है 50, minus 1 और d रखिए यहाँ पर solve करते हैं इसको a plus 50 में से हमने 1 घटाया तो हमारे पास क्या गया 49 d और इधर क्या गया 106, ठीक है चलिए, इसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, a plus 49 d is equal to 106, और student हम लोग इसको मान लेते हैं, समिकर नंबर 2 समिकर एक में से हम 2 को घटा देते हैं, या फिर आप लोग 2 में से 1 घटा दिये, जैसा भी ठीक पड़े हमारा काम है कि हमें a को समाप्त करना ठीक है, और इसको हल करने के लिए में लोग बिलोपन विधी का यूज़ करेंगे चलिए लिखते हैं समिकर नंब एक में से दो को घटाने पर तो एक ए है घटा दीजिए ए प्लस उन्चार्ज दी इस एक्कोल टू एक सो छे अब भई घटाना है तो घटाने पर चीर नमारा क्या होता है बदल जाता है यह से कैंसेल होगा है माइनस उन्चार्ज दी प्लस टू डी कितना होजएगा माइनस 47лучो और यहां पर देखी माइनस 106 प्लस 12 घटाई 6 में से नहीं दो घटाया थमारी पास क्या आगिया चार 6 में से 2 घटाया तो 4 आगिया और हमने 10 में से एक घटाया, तुम्हारी पास क्या आगए? 9 आगए, ठीक है? माइनस 94, देखे, इससे एकट जाएगा, 47, D is equal to 94, और देखे, D कमान क्या हो जागा? 94, बटे में 47, 47, एक के 47, और 47 दोनी क्या हो जागा? 94, हमारी पास, जो हमारा सरवांतर है, सरवांतर D का मन हमारी पास आगया है, और जो सरवांतर D आया है, इस D के मान को मलोग समिकर्ण एक में रखेंगे, और E का मन निकालेंगे, लिखिए, D बराबर 2, समी करण 1 में रखने पर तो भाई D बराबर 2 आप समी करण 1 में रखी देखी क्या मिलता हमें A प्लस 2 इंटू में D का मान क्या रखना है 2 तो यहां से आप 2 रख दीजिए Is equal to 12 A देखे 2 में 2 से multiply करें तो 4 हो जाएगा और यहां से A बराबर क्या हो जाएगा इस 4 को इधर लेकर करेंगे 12 माइनस 4 और 12 मेंसे 4 घटा होगे तो कितना जाएगा 8 तो हमारे पास देखे D आ गया है A का मान 8 आ गया है हमें 29 पद निकालना देखे हमें A 29 निकालना है तो हम लोग फॉर्मूला जाते है A 9 जैसे हमें A 9 पद निकालना है तो A 9 पद निकालने का फॉर्मूला क्या होता है A N is equal to A plus N minus 1 of D अब यहां पर हमें 29 पद चाहिए ठीक है अब यहां पर 29 पद चाहिए तो A N बराबर क्या रखेंगे 29 तभी तो 29 पद मिलेगा तो यहां पर A 29 हो जाएगा A is equal to A और देखें इस सेड़ी का पर्थम पद हमने निकाल लिया है N minus 1 तो N का मान क्या रखना है 29 minus 1 of D और D का मान देखेंगे क्या निकाल है 2 तो solve कर लिजिए 8 plus 29 minus 1 करेंगे तो हमारे पास 28 को multiply करना है 2 से तो 8 plus 28 दूनी क्या होता है 56 और 56 में student आप 8 जोड़ोगे है तो हमारे पास 64 जो हमारा 29 पद है सेड़ी का जो 29 पद है वो हमारे पास क्या गया है 64 तो student इस तरीके से आप देख सकते हैं यह जो हमारा question नमर 8 था हमने इसको solve कर लिए लिखिए आता है यहाँ पर लिख देते है आता है स्ट्रेंड़ी का 29 पद है क्या है 64 है और student इस तरीके से यह जो हमारा question नमर 8 था हमने question नमर 8 को हल कर लिया है चलिए अब हम लोग अगले पर चलते हैं और देखते हैं अगले परस्ट का solution क्या होगा तो पढ़िए student आप लोग question नमर 9 को इसमें कहा जा रहा है यह किसी AP के तीसरे और 9 पद करमसा 4 और minus 8 है तो इसका कौन सा पद सोनने होगा ठीक है तारी हम लोग solve करते है तीसरे पद 4 है तो तीसरे पद को किस से represent करेंगे A3 से ठीक है A3 का मान 4 है नौवा पद 9 पद को किस से दिखाएंगे 9 से A9 से और A का है मानस 8 है तो इसका कौन सा पद सोनने होगा तो student हम माल रहे है इसका A9 पद सोन होगा ठीक है A9 पद सोन होगा माना इस AP का इस AP का A9 पद अब अगर कोई भी सेड़ी है तो उसके A9 जैसे हमें तीसरे पद को रिपरजेंट करना था तो यह थरीक है उसका 9 पद को दिखाना था A9 को से दिखाया इसी तरीके से अगर हमें N में पद को दिखाना है तो कैसे दिखाएंगे A N से और A N हमारा 0 है हमान लेते है AP का N मा पद जो A N है वो क्या है 0 है ठीक है चलिए अब लोग formula जानते है formula हमारा क्या होता a n is equal to होता है a plus n minus 1 of d चलिए n बराबर 3 रखते हैं अब देखिए n बराबर 3 रखिए यहाँ पर तो n बराबर 3 रखेंगे a 3 is equal to a plus n का मान हमने 3 रखा है minus 1 of d तो a3 का मान हमें दिया गया है कितना दिया है 4 a plus 3 में से हमने 1 घटायत हमारे पास 2 आ गया तो यहाँ से 2 d और इसको हम लिख सकते है a plus 2 d is equal to 4 यह हमारा समय का number 1 हो गया चलिए अब इसी में लोग n बराबर 9 रख लेते हैं लिखिए n बराबर 9 रखने पर क्यों रख रहे हैं नो क्योंकि हमें सेनी का 9 पत दिया गया है तो लिखिए a 9 is equal to हो जाएगा a plus n कमान 9 रखना है 9 रखिए minus 1 of d a 9 कितना दिया है minus 8 तो यहाँ पर आप minus 8 रखिए a plus 9 में से हमने एक घटा दिया थो हमारे पास 8 आ गया d a plus 8 d इधर minus 8 और इसको लिख सकते है a plus 8 d is equal to minus 8 और student आप इसको मान लिजे समीकर नंबर तो ठीक है चलिए अब इस समीकर एक और दो को हल करेंगे a तथा d का मान निकालेंगे और उसके बाद हम लोग कौन सब पद सुनने होगा इसको निकाल पाएंगे तो चलिए समीकर एक में से दो को घटा देते हैं लिखिए बिना A और D के मान के हम लोग नहीं हल कर सकते हैं तो लिखे समीकरण 1 तथा 2 को गटा आने पर एक में से 2 गटा आईए A प्लस 2D is equal to 4 और यहां पर देखिए A प्लस 8D is equal to minus 8 तो गटा यह गटाने पर चिनने क्या होता बदल जाता है तो A 0 हो गया बही प्लस A minus 1 का एंसिर हो जाएगा minus 8D plus 2D तो कितना हो जाएगा minus 6D is equal to 8,4,12 6,1 के 6, 6,2,12 यहां पर minus है तो D का मान क्या हो जाएगा minus 2 अब A जो D का मान आया है student इस D के मान को आप लोग समी करण 1 में रखिए और यहां से A का मान निकाल दिज़े लिखिए D वराइबर minus 2 समी करण एक में रखने पर आप 2 में भी रख सकते हैं एक में रखिए D का मान A प्लस 2 D D के मान कहा रखना minus 2 is equal to 4 दिखिए दो दूनी minus 4 हो जाएगा minus 4 इदर आएगा तमारा हो जाएगा plus 4 A का मान के आगा 8 student हमें सेड़ी का पर्थम पद मिल चुका है सेड़ी का जो सर्वानतर हो मिल चुका है चलिए अब हम लोग N मारा पद निकालते है N मारा पद निकालने का फोर्मुला क्या होता है A N is equal to होता है A plus N minus 1 of D अब N मारा पद सूनने हो जा रहा है ठीक है तो A N का मान यहाँ पर 0 रखिए A N तो 0 हो गया A plus भई और A का मान चलिए अभी मान रख दे रहें बाद में D का मान कितना है minus 2 और हमने solve किया यहाँ पर देखिए A का मान भी 8 आया यहाँ पर लिके 0 A का मान 8 रखिए plus कौन सा पद सूनने होगा तो हमने माना था N मान पद सूनने होगा और यहाँ से 8 is equal to हो जाएगा N minus 1 अब देखिए minus 2 दर multiply के साथ हो दर आगा divide के साथ हो जाएगा तो यहाँ पर minus 2 minus minus 1 से cancel हो गया 2 के 2 2 4 के 8 N minus 1 is equal to 4 और यहाँ is equal to 4 प्लस 1 और यहाँ से 5 आगया अनका मान ठीक है लिकिए आथा आथा जो स्रेड़ी है था AP का कौन सा पद सुननोगा पाँचवा पद पाँचवा पद सुननोगा AP का पाँचवा पद देकिन यहाँ पर आप NKS पर 5 रखेंगे तो A5 is equal to 0 यानि कि स्रेड़ी का पाँचवा पद सुननोगा और इस तरीके से जमारा क्वेस्चन नमबर 9 तह हमने इसको solve किया चलिए अब हम लोग क्वेस्चन नमबर 10 पर चलते हैं और देखते हैं उसका solution क्या होगा तो student आप लोग क्वेस्चन को पढ़िए देखे इसमें क्या का जा रहा है किसी AP का 17 अपद उसके दसमें पद से 7 अधिक है इसका सर्वांतर ग्यात किजिए अब हमें इसमें क्या निकलना है सर्वांतर निकलना है चलिए देखते हैं इसका solution क्या होगा तो देखे इस student आप पर AP का 17 अपद 17 अपद को कैसे रिपरजेंट करेंगे A17 से और 17 अपद उसके 10 अपद से 7 अधिक है 10 अपद से 7 अधिक है 17 अपद 10 अपद को A10 से रिपरजेंट करेंगे और A जो 17 अपद है 10 अपद से 7 अधिक है तो कुछ इस तरीके से मारे पास बनेगा चलिए और देखे हम लोग formula जानते है formula क्या जानते है तो यहां पर आप N बराबर 17 रखिए देखे क्या हो जाएक A17 is equal to A plus N का मान 17 रखिए minus 1 of D A plus 17 में से एक गटा है 16 आगया D तो जो हमारे 17 पद है 17 पद का जो मान है हमारी पास क्या आगया A17 is equal to A plus 16 D इसको हम समिकर एक नमबर मान लेते है ठीक है चलिए अब N बराबर हम लोग क्या रखते हैं 10 10 वापद भी निकाल लेते हैं तो N बराबर 10 रखिए आप तो हमारे पास A10 देखे क्या था A plus 10 minus 1 of D ठीक है तो A plus 10 में से हमने एक घटा है तो हमारे पास क्या क्या आगया 9 D ठीक है अब यहां से मारे पास A10 का मान आ गया अब जो A17 का मान आया है A10 का मान आया है इसे हम लोग समिकर्ण एक में रखेंगे ठीक है लिखिए A17 तथा A10 का मान समिकर्ण एक में रखने पर अब A17 का मान यहां पर रखेंगे देखी क्या है A प्लस 16 D is equal to A10 का मान कितना है A प्लस 9 D और यहां पर प्लस 7 इस्टूडेंट इसको solve करिए देखी प्लस A प्लस A cancel हो गया यहां पर 16 D और इस 9 D को इधर लेकर करेंगे तो हो जागा minus 9 D is equal to 7 16 में से हमने 9 घटाया तो हमारे पास 7 आ गया 7 D is equal to 7 और D is equal to हो जागा 7 upon में 7 और इस्टूडेंट यहां से दिखी जो मारे D है D का मान क्या आ गया और यही हमारा answer हो गया लिकिए आता है दी गई सेरी का सरवांतर कितना है 1 है ठीक है और इस तरीके से जो मारा question number 10 हमने इसको हल कर लिया है चलिए आप हम लोग 11 number पर चलते हैं और उसको solve करते हैं तो देखे इस student क्या का आ जा रहा APA में दी गई है का कौन सा पद उसके 94 पद से 132 अधिक है 94 पद से 132 अधिक है हम मान ले रहें माना माना स्रेणी का स्रेणी का यनमा पद अब जो स्रेणी का यनमा पद होता उसको किस से दिनोट करते हैं AN से ठीक है AN जो है और 54 पद से 54 पद को कैसे रिपरजेंट करेंगे A54 से क्या है 132 अधिक है बस हो गया तो तो इस्टूडेंट इसकों क्या करेंगे इसकों ले लेंगे समिकर नमबर 1 ठीक है चलिए अब यहां से आप लोग ध्यान से देखिए यहां से हमें देखने से पता चलना से से कि जो सेनी का पर्थम पद है वो A बराबर 3 है अगर हम लोग D की बात करें तो D देखी कैसे निकाल सकते है 15-3 करेंगे तो हमें D मिल जाएगा तो हमने 15-3 किया तो हमारे पास 12 आ गया तो D का मान 12 हो गया ठीक है अब आप लोग ध्यान से देखिए क्या हम 54 पद निकाल सकते है हाँ तो यहां पर आप N बराबर 54 रखिए तो A 54 is equal to क्या जाएगा देखिए A का मान 3 रखा प्लस N N का मान रखना है 54-1 और D का मान 12 रखिए देखिए 3 प्लस 54 में से हमने एग घटायत हो गया 33 और यहां पर गुड़े में 12 सौल करिए 3 प्लस 12 तिया 36 के 6 12 पंचे 60 और 3 63 12 तिया 36 के 6 हासिल 3 12 पंचे 60 तिया 63 तो यहां पर जो हमारा A 54 है देखिए क्या आगया 636 में हमने 3 जोड़ा तो हमारे पास क्या हो गया 649 तो A हमारे पास क्या आगया A 54 आगया ठीक है तो student A जो हमारा A 54 आया है A 54 का मान हम लोग समिकर्ण 1 में रखेंगे और यहां से जो हमारा A 9 पद है उसका मान क्या होगा हम लोग A 9 पद का मान भी निकाल लेते हैं लिखे A 54 is equal to 649 समिकर्ण 1 में रखने पर ठीक है समिकर्ण 1 में रखने पर तो रख दीजिए तो यहां पर रखें देखें A N का मान हमारी पास क्या आ जाएगा यहां से 649 यहां पर रखें प्लस 132 अब यहां पर देखें 9211 के एक हासिल 1 और हमने 3 में एक जोड़ा 4, 3, 7 और 6, 1 क्या होगा है? 7 होगा चेक कर लिजिए 9211 के एक हासिल 1 3 में एक जोड़ा 4, 3, 7, 6, 7 तो जो मारा A N का मान कितना गया? 771 और student हम लोग formula जानते A N is equal to क्या होता है? A plus N minus 1 of D यहां से A N का मान हमने कितना निकाला? 771 तो यहां पर आप 771 रखें सिलनी का जो पर्थम पद है उसका क्या मान है? 3 तो हमने यहां पर 3 रखा प्लस N तो देखे N का मान तो में निकालना है और निकाल करके बताना है कि जो A N वा पद है उच्चावणों में पद से 132 अदिक है आप लोग इस A N के अस्थान पर डरकली इसको भी रख सकते थे लेकिन यहां पर हमने मान निकाल के रख दिया कोई दिक्कत नहीं है ठीक है? सुल्प करने में असानी मिलेगी हमने मान ही निकाल के यहां पर रख दिया है इंटू में D D का मान का है? 12 है अब इस 3 को इधर बे दिये 771-3 N-1 इंटू में 12 गटा यह 11 में से 3 गटा है 8 तो यहां पर क्या पचा है? 6 और यहां पर 7 इद इकोल टू N मानस 1 ए 12 यहां पर मल्टिप्लाई के साथ है यहां पर बेजा डिवाइड के साथ कार दीजे इसको तो 12 च्छेंग 12 6 बार जाएगा 12 च्छेंग 12 4, 56 यह पर यह गया 48 12, 4, 48 ठीक है चलिए हम लोग question number 12 को solve करते हैं देखिए question number 12 में क्या कहा जा रहा है question number 12 में कहा जा रहा है दो समांतर सेणियों का सार्बंतर समान है यह इनके सवें पदों का अंतर 100 है तो इनके 1000 पदों का अंतर क्या होगा तो चलिए student हम लोग इसको solve करते हैं और देखते हैं हमारा solution क्या होगा तो student आप लोग ध्यान से समझीए इसको चलिए दो समांतर सेणियों का सार्बंतर समान है तो student यह जो सार्बंतर है सार्बंतर क्या दिया है समान है hell तो सावंदतर उसको माल लेते हैं अ माल मौन अ सवतर के तथा परफंपद स 123 होगा अब देखिए हमारी पास दो समांतर करा रच टो पहली लियंग स्रह्णी का पर्सand ह Ari 15 पर फाथ को माल लेते हैं और जो मारी दोस sponsors को फोन इसका पूरा टोगा उसको को माले कि है माना करो कि सरबांतर डी हुआ रफ है और अभर i2 पहली रेड़ी कि दो ऐस चैनल की जेखे यहुख फाली स्वराम प्सक्राइद सेंद माले है और दूसरी स्नेड़ी का पर्थम पद भी है ठीक स्टूडेंट चलिए अब देखिए प्रश्न अनुसार क्या बात कहीं जा रही है जो हमारी पहली स्रेड़ी है जो दूसरी स्रेड़ी है दोनों स्रेड़ियों का सारबंतर क्या दिया है समान दिया है आगे देखिए यह इनके सवे पदों का अंतर सव है सवे पदों का अंतर यानि कि जो हमारी पहली स्रेड़ी है पहली स्रेड़ी का जो समा पद होगा उसको क कैसे रिपर्जेंट करेंगे इस तरीके से एंडेट से अब जो मारी दूसरी स्रेड़ी है अब दूसरी स्रेड़ी के सवें पत को लोग कैसे रिपर्जेंट करेंगे इस ट्रूर्ण चलिए दूसरी स्रेड़े का जो सववां पद है उसको B100 से रिपर्जेंट कर रहे हैं ठीक है अब हमारा हम लोग एक concept जानते हैं formula जानते है formula हमारा क्या है formula हमारा होता AN AN is equal to होता A plus N minus 1 of D अब यहां पर अगर हम लोग A का मान 100 डख दें ठीक है एक का मान 100 डख देंगे तो यहां पर देखी क्या हो जाएगा यहां का मान हम 100 रख रहे हैं ठीक है A plus 100 minus 1 of D यहां से A100 is equal to क्या हो जाएगा A plus 100 में से हमने एक घटाया तो 90 90 चलिए अब इस्टूडेंट यही formula हमारा है लेकिन सेड़ी का जो पर्थम पद है उसको हमने B माना है तो यहां से हम लोग B100 कैसे निकाल सकते हैं देखिए एप सेड़ी का पर्थम पद अब तो B हो जाएगा भाई यहां जो दूसरी सेड़ी है आप लोग सेड़ी मान ही लीजिए ठीक है चले हम आपकी समझ के लिए यहां पर लिख दे रहे हैं जो हमारी पहली सेड़ी है उसके पर्थम पद को हमने A माना है तो दूसरा पद क्या हो जाएगा A प्लस D तीसरा पत क्या हो जाएगा A प्लस 2D और ऐसे हमारी सेड़ी है ढब जो हमारी दूसरी सेड़ी है, दूसरी सेड़ी के पर्थम पद को उन्हें B माना है, दोनों का सरवांतर समान है, तो इसका दूसरा पद B प्लस D, इसका B प्लस 2D, ऐसे B प्लस 3D हो गए, ठीक है, अब हम इसका यह नमा पद निकाल रहे हैं, तो इसका यह नमा पद निकालने का फॉर्म दीजिए माइनस वन ओपडी अब यहां से दिखें बी प्लस सव में से एक घटाया तो 90 90 तो जो मारा बी हंडड़ है बी हंड़ेड का मान गया हो गया बी प्लस 90 90 एंड़ेड और बी हंड़ेड का जो मान है इसमें आप रख दीजिए ठीक है लिखिए एंड़ेड तथा बी हंड़ेड का मान रखने पर तो यहां से एंड़ेड का मान उठाईए यहां पर लाके रखिए ए प्लस 90 90 माइनस अब भी हंड़ेड का मान यहां से उठाईए बी प्लस 99d और इसको आपको ब्रेकेट में रखना है सौवें पद भाई दोनों सेड़ी के सौवें पदों का अंतर कितना है सौ है तो यहां पर हमने सव लिख दिया सौल कर लिजे इसको ए प्लस 99d माइनस माइनस अंदर जाएगा तो यह माइनस हो जाएगा ए भी माइनस हो जाएगा 99d is equal to 100 ठीक है देखिए 99d माइनस 99d से कैंसिर हो जाएगा तो हमारे पास आ क्या गया ए माइनस बी is equal to 100 और इस्टूडेंट इसको हम क्या मान लेंगे इसको मान लेंगे समीका और नमबर दो आगे देखिए हमसे पूछा क्या जा रहा है तो इनके एक हजारवे पदों का अंतर क्या होगा तो लिखिए एक हजारवे पदों का अंतर अब इस्टूडेंट जो हमारा एक हजारवा पद है पहली सेड़ी के एक हजारवे पद को कैसे रिपरजेंट करेंगे कुछ इस तरीके से रिपरजेंट करेंगे दस आयेंगे जो मारी दूसरी सेड़ी है दूसरी सेड़ी के एक हजारवे पत को कैसे दस आयेंगे ऐसे और हमें इसका अंतर बताना है क्या होगा ठीक है चलिए अब इस्टूडेंट हमलोग एक हजारवापद है तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है a प्लस n माइनस 1 n का मान कितना है देखी 1000 है तो यहाँ पर 1000 लिखेंगे माइनस 1 of d आगे ध्यान से देखिए यहाँ पर माइनस लगाना है अब a जो स्रेडी है इसका एक हजारवापद निकालना है तो पर्थम पुगत क्या है b है चलिए यहाँ पर ब्रेकट आप लोग लगा लिजिए b लिखिए प्लस 1000 माइनस 1 of d ठीक है चलिए इसको a प्लस 1000 में से हमने एक घटाया तो बही कितना आजाएगा 1000 में से आप एक घटा होगे तो 999 भी दिया जाएगा माइनस यहाँ पर भी अब देखिए माइनस अंदर जाएगा अंदर बेजिए ना तो 1000 में से हमने वन घटाया तो 999 भी कुछ इस तरीके से मारे पास आया कि नहीं है आ गया ना चलिए देखिए और दिस बिल भी कैंसिल आउट and here we will get क्या आपने प्राप्त किया ए माइनस भी तो जो हमारा एक हजारवा पद है वही दोनों सरणियों को एक हजारवा पदों का जो अंतर है वो किसके बराबर होगा ए माइनस भी के तो इसको मान लेते हैं हम लोग समीकर नंबर अब समीकर नंबर तीन इसको मानते हैं ठीक है अब ए दो देखिए दो नंबर में मारे पास A माइनस B का मान कितना आया है सवाया है तो 2 से A माइनस B का मान आप समीकर तीन में रख दीजे लिखिए समीकर अड़ 2 से A माइनस B का मान समीकर्ण 3 में रखने पर रखने पर तो student आप लोग मान रख दीजिए तो देखिए मारे पास क्या जाएगा is equal to a-b का मान क्या रखना है 100 तो student यहाँ से आपको क्या पता चला जो हमारी दोनों सेर्डी थी इनके 1000 पद का अंतर कितना होगा 100 होगा तो यही हमारा एंसर होगए ठीक है इस तरीके से आप देख सकते हैं कितनी सरलता के साथ यह जो हमारा question था हमने इसको solve कर लिया है चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसका solution क्या होगा चलिए अब आप लोग इस 13 नंबर को ध्यान से देखें इसमें क्या बात कही जा रही है तीन अंकों वाली कितनी संख्या हैं साथ से विभाज हैं तो हमें साथ से विभाज तीन अंकों वाली संख्या हैं क्या क्या हो सकती हैं अगर हम लोग पहली संख्या की बात कि देखिए आप लोग सबसे पहले 103 नंबर तीन अंकों वाली संख्या है तो देखिए क्या साथ से विभाज है तो आप पाऊगे सव मारा साथ से विभाज नहीं है ठीक है इसी तरीके से आप लोग 101, 102, 103, 104 को भी चेक करोगे 37 से विभाज नहीं है तो हमारी जो पहली संख्या है ओ क्या है 105 है जो की 7 से विभाज है इसके लिए थोड़ा सा आपको सोचना पर सकता है तो आप लोग सोच लिजिएगा जिस तरीके से बात कही जा रही हम लोग उसी ह 119 हो जाएगी 34 संख्या इसमें आप साथ जोड़िये तो 1926, 126 हो जाएगी और इस तरीके से हमारी संख्या होगी अब हमें यहां पर जो हमारी आखरी संख्या होगी तीनंक से जो साथ से विभाज है उसको भी प्रात करना पड़ेगा तो देखे तीनंक की हमारी जो संख्य है 999 है उसके बाद तो हमारा एक हजार चारंग की संख्या में मिलने लगेगी तो यहां पर 999 देखी क्या साथ से विभाज है तो इसको आप चेक कर लिजे क्या 999 साथ से विभाज एकाट गये साथ एक गये साथ यहां पर साथ लिगिए 299 साथ चवक 28 को एक 99 यहां पर 19 ओ गया साथ 2 ली 14 published in पाम साथ सेस्पल बच रहा है तीक है उ क्या बता रहा है अगर यहां पर 545 नहीं होता यानिए की पाम सेस्पल में जीरो मिलता तो संख्या साथ से भी भाज होती तो यहां पर जो मारे पास 999 है इस 999 में से जब हम 5 घटा देंगी तो हमें जो संख्या मिलेगी वह साथ से भी भाज होगी ठीक है सबसे आखरी संख्या है ऐसा भी आप कह सकते हो साथ से विभाज तीन अंक की सबसे बड़ी संख्या 994 है तो यहां पर आप 994 भी लिख दिजी और आप देख सकते हैं यहां पर हमारी एक सेड़ी बन गई है और कैसी सेड़ी बनी देखिए सेड़ी का अंतीम पद क्या है? 994 है चलिए अब इस सरेड़ी में कितने पद हैं वही साथ से बिभाज कितनी संख्याएं हैं तीनंकों कि में वो बता नहीं है तो यहां से मैं पता चल रहा है किसा आम लोग निकालते है अब यहां से मैं पता चल रहा है क मार्वे निकालते हैं अभूव फनूला जानते हैं जब हमारा सरणी carbon א hopeन ग्याथ यहां थे व्यूक्त बहूरा है योग अल्यख़ किने फ्रश्वेट वाल 105 है प्लस एन निकालना है माइनस वन डी कमान देखे कितना है साथ है बस सॉल्व कर लिजी इस 105 को आप इधर बेजिए 994 में माइनस 105 और यहां पर देखिए एन माइनस वन ओफ सेबन देखे 14 में से मने 5 गटा है तो 9 आ गया यहां पर 8 बचा है आठ लिख दीजिए और यहां पर कितना बचन नो चेक कर लिजिए 14 में से मने 5 गटा है 9 आ गया और यहां पर 8 में से 0 गटा है 8 और 9 में से मने 8 गटा है तो मारे पास क्या आगया 8 आ गया चलिए एन माइनस वन ओफ सेबन इस सेबन को इधर बेजिए तो 889 बटे में 7 इस एक्वल टू एन माइनस वन साथ से काटी देखे क्या आएगा साथ एक के साथ एक गट हो गया 18 ठीक है तो साथ दूनी 14 चार अठार गया 49 साथ सता उन चास एन माइनस वन इस एक्वल टू 127 इस से आप काट देखे ठीक है और इन बराबर क्या आ गया 127 प्लस में 1 इस एक्वल टू 128 तो अब आप लोग बताईए तीन अंकों वाली कितनी संख्याए साथ से विभाज हैं तो हमारा जो एनसर हो गया 128 128 संख्याए हैं जो तीन अंकों वाली हैं और साथ से विभाज हैं लिखे अतहां तीन अंकों वाली साथ से विभाज हैं संख्याओं की संख्याओं संख्याओं की संख्याओं 128 है और स्टूडेंट इस तरीके से यह जो मारा क्वेस्चन था हमने इसको सॉल्व कर लिया हैं चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और उसको हल करते हैं तो चलिए इस्टूडेंट आप लोग क्वेस्चन नंबर 14 को पढ़िए देखिए इसमें क्या का जा रहा है 10 और 250 के बीच 4 के कितने गुड़ज है ठीक है 4 के कितने गुड़ज है तो हमें 4 के गुड़जों की संख्या बतानी है तो इस्टूडेंट आप लोग ध्यान से दिखी हैं दस और धाई सो के दीच 4 के कितने गुड़ज है लिखिए, दस और धाई सो के बीच 4 के गुड़ज है, पहले तो आप लोग लिख लिजिए, अब देखिए, आईसी संख्या, ठीक है, जो चार से पूरी पूरी विभाईत हो जा रही हो, अब हमें 10 और धाई सो के बीच बतान तो आप पाओगे चार से विभारित है नहीं ग्यारा को देखेंगे तो जो हमारी पहली संख्या मिलेगी वह मिलेगी बारा ठीक है बारा हमारी क्या है चार से विभारित है उसके बाद 16 मिलेगी 16,4,20 मिलेगा 24 हो जाएगा और 28,32 ऐसे ऐसे आपको चलना है हमें 252 के 20 देखना है तो ऐसे बहुत सारी संख्या होगी अब देखें क्या 250 के पहले 249 हमारा 4 से विभारित है तो आप पाओगे 4 से विभार नहीं है तो हमारा जो 248 है वो क्या है 4 से विभारित है तो यहाँ पर जो हमारी आखरी संख्या हो गई 4 से विभार नहीं है तीन अंक वाली 200 के बीच में वो क्या है 248 है आगे देखिए अब यहाँ से ए जो हमारी सेड़ी बनी एक समांतर सेड़ी बन गई है यहां से आप लोग देखें जो ए का मान है वो क्या है 12 है दी की बात करें तो 16 में से आप 12 गटाएगा तो 4 सेड़ी का जो अंतिम पद है वो 248 है और हमें N का मान निकालना है तो चलिए हम लोग सॉल् जानते हैं L is equal to A plus N minus 1 of D, L का मान कितना देखे 248 है, तो यहां पर हमने 248 लिखा, A का मान 12 है, plus N minus 1 of D, D का मान देखे कितना 4 है, बस अब आप इसको solve करिए, 248 plus 12 इदार आएगा, तो minus 12 is equal to N minus 1 of 4, अब 12 गटा आई है, तो 8 में से 2 गटाए 6 हो गया, 4 में से 1 गटाए 3 हो गया, यहां पर 2, N minus 1 of 4, 4 से काट दीजिए, 4 से काटी इसको देखे कितना, 4, 5, 20, 23, 36, 4, 9, 36, तो 59 is equal to N minus 1, और minus 1 को इदर बेजिए, तो N बराबर 59 plus 1 is equal to 60, तो student 10 और 250 के बीच, 4 के गुरजों की संख्या कितनी है, 60 है, लिखिए, आता है, 10 और 250 के बीच, के बीच, 4 के गुरजों की संख्या, 60 है, और इस तरीके से, जो मारा question number 14 हमने इसको हल कर लिया है, चलिए, अब हम लोग अगले number पर चलते हैं, और इसको हल करते हैं, तो student, आप लोग question number 15 को पढ़िए, देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, एन के किस मान के लिए, दोनों समानतर संख्या, एक समानतर संख्या में यहाँ पर दी गई है, और दूसरी, यहाँ पर दी गई है, कि यनवें पदों के मान बराबर होगे, तो चलिए, अब ए जो स्रेंडी दी गई है, चलिए, इसको हम कुछ इस तरीके से लिख लेते हैं, इसको हम S1 ले रहें, ठीक है, इसका पर्थम पद है 63, 65, 67, और ऐसे से में स्रेंडी दी गई है, और ए जो स्रेंडी है, इसको हमने किस मान के लिए दोनों समानतर स्रेंडियों के यनवें पद के मान बराबर होगे, यानि कि भई, किसी भी यनवें पद से, यन के किसी मान पर क्या हो जा रहा है, ए जो स्रेंडी है, इसका मान बराबर होगा इसके, तो हम मान ले रहे हैं, कि जो यनवा पद है, ठीक है, पत बरावर होने की बात कही जा रही है अन्य पर जो एनमपद है आने कि ऐन आएगा तो ऑन जो इसका आएगा उसका भी आ रहा और किस एन के लिए आ रहा है मैं वी बताना एक्छी सको आए माल लिया है कि Right A n ॉपट जानते हैं formula क्या होता दिखिए formula मारा एनवा पद निकालने का होता a n is equal to a plus n minus 1 of d अब इसका a n बराबर हो रहा इसके a n के तो मारा concept क्या यूज होगा इस स्रेडी का ये नवा पद बराबर हो रहा इस स्रेडी के ये नवे पद के किसी भी n के मान के लिए ठीक है और हमें o n का मान बताना है तो चलिए हम लोग concept क्या apply करें कि जो हमारा a n होगा किसका a n पर्थम स्रेडी का यहां पर लिख लिए तो s1 का a n है वो बराबर होगा स्रेडा m k N के तो s1 कई निकालने का a न देखी है क्या होगा यहां परे कामान रक्की क्यों है 63 प्लस और ऐसका स्रेडी जो तुमारी S1, S1 का D देखिए क्या हो जागा पैसाथ में से आप 63 गटाओगे दो आएगा अब S2 के लिए देखिए एक आमान कितना है 3 है N-1 of D और D देखिए क्या है 10 में से आप 3 गटाओगे तो 7 आगे बस आपका क्वेस्टन हो चुका है सॉल इसको थोड़ा सा हल कर लीजिए देखिए हो जाएगा 63 टू को मने मल्टिप्लाइ किया 2N-2 इसको मल्टिप्लाइ करिए 7N-7 खल करिए देखिए प्लस 2-3 माइनस साथ तो माइनस चार प्लस शाथ यहां पर देखिए 63 कि माइनस 2 प्लस 2 expands टू एं तेरे एक सट मेंस अदो घटा है थो हमारे पास 61 आगया प्लस-2-4 इस मानेस प्रकों मदर लेकर क कि अगे हमारी पास क्या हो गया दो चलिए सेबन यह रहना रहना दें आप एक साथ में से मने चार घटा है तो आप बताए क्या जाएगा विप्टी से बनाएगा कि नहीं आएगा आजएगा माइनस चार इधर आएगा तो प्लस चार होगा इस्टूडेंट ठीक है और हमारे पास एक सट चार हो जागा पैंसट इस टू एन को इधर बेजिए हूँ सेवन एन मानस टू एन और सात एन मेंसे इनने दो एन घटाया हमारे पास कितनばい ऑंगया पांच ए में कर दिए कि आगे एन न का माननिकाल लिया है एन बराबर दिरा पर अगर हम यह न का मान तेरा ले लें है इसका जोictions तेरह मांपत हग वह सब डखिए है कि यहन बराबर 13 पर से रिका जो यंटमापर गवे यंदुर रहाज ёмनेूट इसका तीरमापाद बराबर हो जगई इसके तेर्माप वे तेर bonuses के लिकि यहन बराबर 2 पर कि अबर ot what a dollar आप रहे जो यहन भाद होगा टेकेन में मैं है को फवvaluation केमाऴ में बस यही अमें बताना था तो आप लोग बस जैसे कहा जा रहा है उसी हिसाब से आपको concept apply करना है formula आपने जो सीखा है वही formula यूज करना है चलिए अब हम लोग अगले question पर चलते हैं और देखते हैं मारा अगला question क्या है question number 16 आप लोग ध्यान से पढ़िए के लिए देखी 16 में क्या कहा जा रहा है वह एपी जिसका तीसरा पद 16 और सात्वा पद 5 वह पद से 12 अधिक है चलिए हम लोग solve करते हैं student हमें मानना पड़ेगा ना भई जयमेर इसेरडी का व्यापा ग्रूप आपको पता है तो मेसी सेरडी का परफंपत ऐ हैी सरबांता ई ती आए तो जब परतम पद में जोड़ेंगे तुम्हारे पास इप्लस अजाएगा और इसको मगलती लिखे इसको ए प्लस त्रीडी लिख लीजिए इसको ए पलस फॉञ टीलिए हमाराज जनरल कॉन होता है लोग zuld भीत फार्टी इसको लिके ए प्लस शिक्स दी और इसको लिखिए यह प्लस श्रिबंडी साथ में पत्तक की बात की गई है तो साथ में पत्तक हमें लिख लिए ठीक है और आगे भी ऐसे स्रेंडी चली जाएगी चलिए अब यहां से आपको देखने से क्या लग रहा जो स्रेंडी का पर्थम पद है होए है सर्वांतर की बात करोगे तो आपको D मिलेगा लिखिए पर्थम पद A है और जो सर्वांतर है हो क्या है D है चलिए अब देखिए क्या कहा जा रहा है अक्त्यदिक क्यों जिसका तीसरा पद 16 तीसरे पद को कैसे दिखाते हैं स्टूडन्ट एमश्परिस में क्या दिया है छकुक चलिए और देखिए सांवा पद जो सांवा पद है उसको पंक्त हम्से पट से श nineकतो 500 आदी के 12 तो यहां पर 12 लिख दिजिए अब हम लोग formula जानते हैं formula क्या जानते हैं एन इस इक्वल टू होता है चलिए लिख देते है formula एन इस इक्वल टू होता है एप्लस एंड माइनस वन ओप डी यहां पर एन कमान तीन दखिए एन कमान हमने 3 दखा तो यहां पर क्या होज़ागा a3 is equal to a plus एन कमान हमने 3 दखा तो 3 माइनस 1 ओप डी और यहां से a plus तीन में से हमने 1 गटा है तो 2 d और a3 कमान देखिए क्या है 16 है तो a plus 2 d is equal to 16 ठीक है इसको हम समयकर एक मन लेते हैं कि अब यहां पर आप लोग देखिए a7 ठीक है a7 निकालने के लिए फॉर्मूला यहां से देख लिए एक दो तीन चार पांच छठा पत क्या हो जाएगा सत्वापत a plus 6 d यह फॉर्मूला अप्लाई करोगे तब भी वही आएगा तले फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं आप निकालने के लिए a plus n n का मान कहाँ सेबन मानस 1 ऑबडि थेक यहां पर देखिए इसके लिए a plus n का मान कितना 5 है तो 5-1 ऑबडी कि प्लस 12 यहां पर हो जागा a plus 5 में से अबने गता है चार डी प्लस बारह ए प्लस शेक्स लिए आया अब आप लोग कुछ देख पा रहे हैं स्टेड़ी तो वही है तो पर्थम पद यहां पर भी है यहां पर भी हो जागा कैंसिल आउट यहां पर सिक्स डी है यहां पर फोर डी है क्या पर चाहां उर्फ कुछ इधर लेकर गयाए ओ माइनस फोर डी इज एक्पल्ट टू 1 चे ड्यम्याँ के दो एक्पानटी घटाऊ की है और इस तरीके से जो डी है डी का मान क्या गया शेक्स आ गया अब जो डी का माना है इसे अप समीकरण एक में रखने पर रखिए D कामान यहाँ पर A प्लस दो गुड़े D D कामान है 6 तो यहाँ पर उन्हें 6 रखा बराबर 16 A प्लस दो छंगे हो जाएगा 12 इस इक्वल टू 16 और यहाँ से देखिए 12 को इधर बेजिए A इस इक्वल टू 16 माइनस 12 और हमारी पास A कामान आगा अच्छा अब इस्टूडेंट आपको करना क्या है बताइए इस A कामान और D कामान यहाँ पर जो हमने A P माना है ठीक है A हमने A P मानी है यहमारी A P है इसमें A और D कामान रखते जाएए और सेंडिया प्राप्त करते जाएए लिके जो हमारी सेंडिया क्या हो जाएगी A कामान रखे एक कामान कितना है चार तो यहाँ से आप A कामान चार रखे है अब देखे दूसरा पर क्या हो जाएगा A कामान रखना है चार और D कामान रखना है छे A कामान रखे है चार और D कामान रखे है A का मान रखिए 4 और D का मान रखिए 6 और इस तरीके से मारी सिर्णी बन रही है चलिए लिखे 4 6, 4, 10 यहां पड़ लिखी 2 चंग 12 और 12, 4, 16 3 चक 18 और 18, 4 क्या हो जगा? 22 4, 10, 16 22 ऐसे आएगा 28 और इस्टूडेंट हमें एपी निकालनी थी ठीक है? हमें सिर्णी बतानी थी तो यही मारी सिर्णी हो गई ठीक है? चलिए अब लोग अगले क्वेस्टन पर चलते हैं और देखते हैं मारा अगला क्वेस्टन क्या है? तो इस्टूडेंट आप लोग क्वेस्टन नमबर 17 को पढ़िए देखी क्या का आ जा रहा है? एपी 3813 233 में अन्तिम पत से बीस्वा पत ग्याद करना ठीक है? चलिए हम लोग सॉल्यूशन निकालते हैं देखिए अन्तिम पत से बीस्वा पत निकालना है तो आप लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हैं जो हमारी एपी है उसको कुछ इस तरीके से लिखा ऐसे उल्टे जो आकरी पत इसको पहला पत आप बनाई है 253 यहां पर क्या है 13 लिख दीजिए यहां पर 8 यहां पर 3 देखिए जो यहां पर एपी दी गई थी क्या आमने वही लिखा है आप कहोगे जी हाँ बस हमने ऐसे उठा के ऐसे पलट दिया तो यहां पर यह मारा क्या है अंतिम पत एल इस इकोल टू 250 थे अब आप लोग ध्यान से देखिए एल इस इकोल टू 53 है हम लोग इसका सरवांतर निकालें तो सरवांतर कैसे निकालते हैं आप लोग बताईए दूसरे पत में से पहला पत गटा के तो इसमें से आप चाहे इसको गटा ही चाहे इसमें से D is equal to 8-13 8 में से हमने 13 गटाया तो हमारे पास क्या है आप बताईए हमने 8 में से 13 गटाया तो हमारे पास माइनस 5 आप अब आप लोग ध्यान से देखिए और यहां पर इस्टुडेंट ध्यान से देखिए अन्तिम पत से 20 वापत थो हमारे N का मान क्या है 20 है और हमें A20 वापत क्या होगा तो हम लोग फोर्मुला जानते है fोर्मुला हमारे क्या होता है A N is equal to होता A plus N मानस 1 आप डियए मरब फोर्मुला होता हमें N का मान 20 रखना है लिखे क्योंकि 20 वापत चाहिए n बराबर 20 रखने पर रखिए n बराबर 20 820 is equal to a plus n minus 1 of d अब आप लोग ज़रा गवर फर्माईए यहाँ पर हमें 200 पद निकालना है जी हाँ अब आप लोग देख पा रहे हैं यह जो हमारा अंतिम पद है वो क्या बन चुका है पहला पद बन चुका है और नहीं बन चुका है भई अंतिम पद से 200 पद निकालना था तो हमने दिमाग लगा और अंतिम पद को पहला पद बना दिया घुमा के क्या कोई असर पड़ा नहीं पड़ा ऐसे पलट या पलट दिया अब यह हमारा अंतिम पद सिलरी का कैसा पतके पर्थम पद चलिये, यहां पर लिक देते हैं जो मारा अंतिम पद ल बराबर 223 के बराबर पर फ्रत्म पद के, यहां पर एक ऐसंत पर एन थहाँ है, 253 प्लस, एन का मारा 20 रखना है, 20 रखके, minus 1 of d d command minus 5 रखनात रख दीजी लिखे 253 प्लस 20 में से हमने एक घटा जो कितना जागा 19 19 को 5 से multiply करिए 19 पच्छे कितना होता है 253 प्लस माइनस का multiplication माइनस 19 पच्छे 25 अब 3 में से 5 घटेगा अब आप कहोगे नहीं घटेगा थम कहेंगे घटेगा कहयों कियसे यहाँ से एक उधार ले लेजी आधा तो यहां पर कितना बचाएश चार तो बनाएँगे 14 में से 9 घटेगो 14 में से 9 गटाएंगे 5 यहां पर बचाएग तो हमारा जो अंतिम से 20 अपद है वो क्या चुका है 108 ठेक है student लिखिए आता है AP का दिये गए AP का ठीक है दिये गए AP का अंतिम से 20 अपद 158 है तो my dear student आप लोग इस तरीके से question number 17 को भी हल कर सकते हैं चलिए अब लोग अगली number पर चलते हैं और देखते हैं अगली number का solution क्या होगा तो student एरा आप लोगों के सामने question number 18 और इसको आप ध्यान से पढ़िए इसमें कहा जा रहा है किसी AP के चौथे और आठमें पदों का योग 24 है कौशन कौन से चौथे और आठमें पदों का योग तथा चठमें पदों का योग 44 है इस AP के परतम तीन पद ज्यान की तो चलिए हमें पर्थम तीन पद निकालने हैं तो जैसा जैसा कायरा है आप लोग वैसे वैसे करते चले जाएए तो इस टूलेंट इस AP के पर्थम तीन पद हमें ज्यात करने हैं तो चलिए हम लोग मान लेते हैं माना एपी का पर्थम तीन पद ठीक है कि पर्थम तीन पद भाई जेनरल फोर्म आप मानिए बार्थम है दूसरे पद की बात एक है प्लस डी होता है भाई सर्भांता डी जोड देते हो तुम्हें दूसरा पद मिल जाता है और तीसरा पद हमारे ए प्लस टूड़ी हो जाएगा ठीक है तीनी पद बताने हम तीनी ले रहें बाकी के और भी आप राइट कर सकते हैं चलिए अब देखिए सर्थ अनुसार आप काम करिए एपी के चौथे और आठवे पदों का योग तो एपी का चौथा पद क्या होता है चौथे पद को एफोर से रिपरजेंट करते हैं और आठवे पद को हम लोग एट से दिखाते हैं चौथे और आठवे पद का योग कितना है चौबीस है ठेक आगे देखिए क्या कहा रहा है तता छटमे और दसे पदों का योग 44 से छटमे पद को किसे रिपर्जेंट करेंगे A6 से और दसमे पद को A10 से दिखाते हैं इन दोनों का योग कितना 44 से अब हम लोग फर्मिला जानते हैं किसी भी स्टर्णी के N में पद को निकालने का क्या होता है N is equal to A plus N minus 1 of D तो हमें A4 निकालना है आप बताए A4 कैसे निकालेंगे यहाँ पर N बराबर 4 रखेंगे तो रखिए A4 is equal to A plus 4 N के अस्तान पर 4 रखना ठीक है 4 minus 1 of D A plus 3D इस तरीकी से मारे पास A4 आगे चले हम लोग A8 निकाल लेते हैं तो A8 जब आप निकालोगे देखें तो यहाँ पर हमारे पास क्या जागा 7D 8 minus 1 करेंगे तो 7 बना जाएगा A4 और A8 का मान आप यहाँ पर रखिए ठीक है इसको समिकन एक मान लेते हैं लिखे A4 तता A8 का मान समिकन एक में रखने पर तो रख दीजिए A4 का मान देखे क्या रखना A plus 3D तो यहाँ पर रखिए A plus 3D प्लस A8 का मान कितना रखना A plus 7D तो यहाँ पर रखिए A plus 7D और बराबर किसके 24 के चलिए A में A जोड़ेंगे तो 2A plus 3 plus 7 कितना हो जाएगा 10D बराबर 24 के तो यहाँ से आप लोग कुछ देख पारे हैं मैंने 2 कॉमन किया A plus 5D is equal to 24 अब क्या इधर लेकर के जाओगे यहीं का अर्दिजिए ठीक है दो बार में 24 A plus 5D is equal to तो मारे पास कितना आ गया 12 आ गया A मारे पास आ गया ठीक है चलिए इसको मान लेते हैं समीकर नमबर 2 चलिए अब इस पर आ जाते हैं हम लोग अब इसको हम डिरेक्टली यहाँ पर लिख देए ठीक है A6 निकालोगे formula apply करोगे A N is equal to A plus N minus 1 of D तो 2 A पांच में 9 जोड़ेंगे तो 14 D is equal to 44 दो common किया A plus 7 D is equal to 44 दो से काड़ दिया तो यहाँ पर 22 आ गया A plus 7 D is equal to 22 और इसको मने नमबर समीकर न तीन मान लिया अब देखिए एक और तीन को हल करिए हल करना तो आप जानते ही है लेकिए समीकरण 2 तता 3 को हल करने और हल करिए आप इसको कैसे हल करोगे बिलोपन बिदी चे हल करिए किसी एक पद को गाइब कर दिजिए ऐसे नहीं गाइब करना तो यह पे रूल्स अपलाई करना आपको अब बिलोपन बिदी का यूज करते है बिलोपन बिदी में में आरे पास किसी एक चर को समाप्त करते हैं यहाँ पर हमें दीख रहा है आप 2 में से 3 को घटा दीजिए या पिर 3 में से 2 को घटा दीजिए जैसे ही आपको suitable लगे तो हम 3 में से 2 को घटा आ रहे हैं ठीक है A प्लस 7D is equal to 22 है और A प्लस 5D is equal to 12 हम क्या कर रहे हैं घटा आ रहे हैं कटाने पर चेन बदलता है बदलिए कैंसी लोग है 7D में से 5D घटा 2D आ गया और 22 में से 12 घटा थो हमारे पास 10 आ गया रिखिए 2 के 2 2 पंचे 10 तो D का मान स्टूडेंट कितना आ गया 5 आ गया चलिए अब इस D के मान को हम लोग समिकार 2 में रखेंगे और A का मान प्राप्ट करनेंगे लिखिए D बराबर 5 समिकार 2 में रखने पर रख दीजिए D का मान 5 रखना है A प्लस 5 गुडे 5 बराबर 12 एक का मान देखिए 12,5,5,5 इदर लाईए और मानस पचीश पर लस बारा कितना हो गया मानस 13 तो जो सेड़ी है सेड़ी का पर्थम पत कितना गया मानस 13 आ गया ठीक है चलिए मैं सेड़ी के तीन पत बताने है तो यहीं पर लिख दें चलिए जो हमारे सेड़ी उसका पर्थम पत कितना है मानस 13 आ यहां पर देख लिए जी मानस 13 आ गया है दूसरा पत कैसे निकलेगा भाई ए ए का मान रखी कितना है मानस 13 डी डी का मान कितना है 5 है तो 5 रखी और यहां पर देखें ए का मान मानस 13 प्लस 2 इंटू मेड डी और डी का मान देखें क्या है 5 है हल करिए यहां पर तो मानस 13 होगा मानस 13 प्लस 5 तो कितना हो जागा मानस 8 दूसरा पता आ गया दो पंचे 10 मानस 13 प्लस 10 तो मानस 3 और जो हमारी स्त्याड़ी है उसके पर्थम 3 पद आ गए है माइनस 13, माइनस 8 तथा माइनस 3 लिखिए अधा AP के पर्थम 3 पद माइनस 13, माइनस 8 तथा माइनस 3 है और बच्चों इस तरीके से जो मारा question number 18 था हमने इस 18 number को solve कर लिया है चलिए अब हम लोग अगले number पर चलते हैं और उसको हल करते है तो student आप लोग question number 19 को पढ़िए देखिए इसमें क्या का जा रहा है सुब्बा राव ने 1995 में रुपिया 5000 के मासिक बेतन पद कार आरंब किया और प्रतेक वर्ष रुपिया 200 की बेतन बृद्धी प्राप्त की किस वर्ष में उसका बेतन रुपिया 7000 हो गया ठीक है चालिए अब समझें सुब्बा राव जी ने क्या करी 1995 में इन्होंने कोई काम स्टाइड किया और उस समय इनका बेतन कितना था 5000 था समझ गये भई 96 में 200 की बृद्धी हो रही है तो इनको कितना मिलेगा बताइए 5200 मिल रहा भई 200 रुपिया बढ़ जा रहा इसी तरीके से 97 मिल बढ़ रहा बढ़ रहा दोसों 5400 प्राप्ती है तो ऐसे ऐसे क्या हो जा रहा है इनका सेलरी बढ़ रहा है और कभी मतलब किसी वर्स इनका जो पैसा है इनकी जो सेलरी है उस 7000 हो गई अब हमें बताने कि इस वर्स में उसका बेतन रुपिया 7000 हो गया तो आप लोगों को यहाँ पर कुछ दिख रहा है अगर आप 10-10 करोगे तो आपको सरवांतर मिलदा 200 इस 10-10 करोगे तो भी आपको 200 मिल रहा है और ऐसे करोगे तब भी आपको 200 मिलेगा देख लिजिए यहाँ पर वो जगा 5600 200 ही मिलेगा इस तरीके से हम देख पा रहे हैं हमारी क्या बन रही है एक समानतर सेड़ी बन रहे ठीक है और जिसके पद कुछ इस तरीके से है पहला पद 5000 दूसरा पद 5200 तीसरा 5400 चौथा पद 5600 और किसी समय पही कोई ऐसा पद है जो 7000 बन जा रहे है ठीक असेड़ी की भासा में आप समझ लिजी इसको अब आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखें पर्थम पद 5000 जा रहे हैं सरबानतर डी हमने निकाला कितना है 200 और अगर अंतिम पद की बात करें अब जो जुमान आपको पता यहाँ पर रख दीजिए हमें देखिए और हम जानते हैं जब सरणी का अंतिम पद यहाँ पर देखिए क्या बंजरा अंतिम पद तो यहाँ पर मारा L is equal to होगा L is equal to A plus N minus 1 of D और L का मान कितना है 7000 है A का मान 5000 प्लस N निकालना है और D का मान है 200 हल करिए इसको इदल लाइए 7000 minus 5000 is equal to N minus 1 of 200 7000 में से 5000 गटाएंगे 2000 और यह 200 यहाँ पर आएगा भाग के साथ में हो जाएगा काट यह कटा 2 0 2 1 के 2 दहम 10 तो N minus 1 is equal to 10 N बराबर 10 प्लस 1 तो यानि कि जो 11 वर्ष है स्टूडेंट 11 वर्ष 11 वर्ष है तो 11 वर्ष में उसको कितना मिलेगा 7000 लिखिए आता है किस वर्ष में उसका बेतन रुपिया 7000 वर्ष है 11 वर्ष में 11 वर्ष में 11 वर्ष में उसका बेतन 7000 हो गया ठीक स्टूडेंट और इस तरीके से जो हमारा प्रष ने वो भी सॉल्व हो गया चलिए अब हम लोग आखरी प्रष संख्या 20 पर चलते हैं और 20 को भी उड़ा देते हैं यहाँ पर देखे क्या कह जा रहा रामकली ने किसी वर्ष के पर्थम सप्ता में रुपिया 50 की बचत की पर यह कोई सप्ता है पहला सप्ता जैसे आप लोग पैसा बचाते हो ना तो आपने समझे पैसा बचाया तो इससे रामकली ने पहले सप्ता में 50 रुपिया बचा लिया फिर अपनी सापता एक बचत रुपिया 17.5 से बढ़ाती गई अब बढ़ा रही है तो पहले में इसने 50 बचाये था तो अगली बार कितना बचा रही है 50 प्लस 17.5 फिर नेक्स प्लस 50 प्लस 17.5 तो बचाये था इस सपता में 17.5 उसने और बढ़ा दिया और इसी तरीके से बढ़ा रही ठीक है और उसका सापता एक बचत रुपिया 207.5 जिरो हो जाता है कभी उसका जो बचत है इतना हो जा रहा है ठीक है अब आप लोग देख पा रहे होंगे कुछ यहां पर पहले सत्ता में बचत इतना था दूसरे में 50, 10, 60, 17.5 था तीसरे में देखिए 50, 30, 85, 85 रुपे हो गया बही 17.5, 17.5 तो 35 हो गया 35 प्रस 50, 85 हो गया तो ऐसे बढ़ा रहा था न किसी समय इतना हो गया अब आप लोग देखिए इसमें से आप इसको घटाएंगे आपको 17.5 म आपको 17.5 मिलेगा है आएसे घटाएंगे तो 17.5 मिलेगा तो यह हमारा क्या हो जहा रहा है सरबांतर तो सरबांतर आप लोग देख रहे हैं इसे पता चल गया ना जो इस्टेटमेंट दिया गया क्या है समांतर चली है और समांतर संडी को सॉल्फ करने की टेक्णीक हम जान हैं ठीक इस्टूडेंट तो पहला पद 50 हो गया दूसरा पद 67.5 तीसरा पद हमारा 85 ही हो गया और जो आखरी पद है वो कितना है 207.50 तो हमें एन ग्याद करना है सेंडी का परतम पद देखी क्या है एक अमान 50 है अंतिम पद ल हमारा 207.50 है और इस्टूडेंट सर्वांतर की बात करें सो सर्वांतर 77.5 है चलिए फॉर्मूला हम लोग जानते है फॉर्मूला क्या होता है जब हमारा यनमा पद अंतिम पद बन जाए तो फॉर्मूला क्या होता है L is equal to A plus N minus 1 of D L का मान कितना है 207.50 A का मान 50 है प्लस N तो N तो में निकलना है D का मान कितना है 17.5 है ठीक है अब इस 50 को इदर लाइए 207.50-50.00 इसको में लिख सकते हैं N minus 1 इंटू में 17.5 घटा लिजिए 0 5 दसमलो लगाईए 7 में से 0 घटाएंगे 7 आएगा और यहां पर आप लोग घ्यान से देखिए 7 में से 0 घटाए तो मरे पास 7 आया और 20 में से 5 घटाएंगे तो 15 आएगा है ठीक है 157.50 और यहां पर देखिए N minus 1 इंटू में 17.5 है तो लिखी देते हैं 17.5 को आप इधर लेकर करके आएगे 157.50 बटे में 17.5 is equal to N minus 1 अब लोग इसको उपर नीचे 10 से क्या करेंगे मल्टिप्लाई कर देंगे ठीक है 10 से इसे गुड़ा कर दीजिए अंसर हर में तो देखिए क्या हो जागा 157 को 10 से 157.50 को 10 से मल्टिप्लाई करेंगे तो मारे पास कितना हो जागा 1575 यहां पर क्या हो जागा पचीश शक्का डेड़ सो एक सो पचास साथ सताओं पचात्तर हो गए पचीश तियां पचात्तर साथ एक के साथ साथ नौई तिरे सथ तो देख लिजिए यन-1 बराबर 9 आ गया इसको आगे हल करेंगे तो यन-1 is equal to 9 और यन बराबर 10 आ गया तो हमें यन का मान निकालना था है यदि यनमे सब्ता में उसका साथ एक बचत रुपया इतना हो जा रहा तो यन ग्याद किजिए यानि कि जो दसमा सब्ता है दसमे सब्ता में उसका जो बचत है 207.50 हो जाता है हमें यन निकालना था और इस्टूडेंट हमने यन निकाल लिया है और इस तरीके से यह जो मारी प्रशनावली थी हमने इस प्रशनावली के सारे सवालों को solve कर लिया है तो चलिए बच्चों आप लोग पढ़ते रहे हैं अगर आप लोग को कोई रहे हैं थैंक यू